तो प्रश्न नंबर 26 में करें एक खोखले बेलन, बेलनाकार बर्तन। देखिए ये है एक बेलनाकार बर्तन आप बना लेंगे, ठीक ना। और ये कह रहा है कि इसमें जो है बर्तन का व्यास, ये टोटल आपका व्यास दे रखा है चौदह का, चौदह का व्यास है तो त्रिज्या आर बराबर सात की हो जाएगी कि नहीं। अब ये कह रहा है कि इसमें कुछ पानी भर, मान लीजिए सपोज that इसमें कुछ क्या किया गया है, पानी भरा गया है। क्या भरा गया है, पानी भरा गया है। अब ये कह रहे पानी जो भरा है ठीक है, लेकिन इसमें एक घनाकार लोहे का वस्तु डुबाया जाता है। जैसे एक घनाकार लोहे की वस्तु को डुबाया जा रहा है, ठीक ना, ऐसे सपोज that बना लेंगे, बना लेंगे घनाकार बनाकर उसमें डुबो देंगे, ठीक ना। अब इसमें कह रहा है कि पूर्णतः डुबोने पर पानी की सतह, अब मान लीजिए इसमें सपोज that इसमें पानी की सतह जो मान लेते हैं हाइट इतनी उठी, जो ऊंचा हो जा रहा है, या इसमें ऐसे जैसे मान लीजिए इतना सपोज that इतना पानी भरा हुआ है, जैसे मान लीजिए इतना पानी भरा हुआ है, पहले से पानी भरा हुआ है, और जब घन को डुबोया जा रहा है तो इसके सतह जो है आपका जो है कि उठ जा रहा है, क्या हो जा रहा है, उठ जा रहा है। तो अब ये जो सतह उठेगा, ये जो सतह आपका उठेगा वो हाइट का काम करेगा। इतना सतह उठा उठ रहा है और सतह जो है इतना सेमी वृद्धि हो जाती है। अब इसमें वृद्धि हो रही है आठ सही नौ बटा में कितने का, चौदह का वृद्धि हो जा रही है। अब देखिएगा कोई भी घना बना, यदि घन को हम लोग डुबोएंगे, घन को यदि किसी पानी के बर्तन, किसी बर्तन में यदि घन को, जैसे मान किसी बाल्टी में जो है कि घन आप, पानी भरा हुआ है और जो है कि उसमें किसी घन को यदि हम लोग डुबोते हैं या ईंट को ही यदि डुबोते हैं ना, तो जितना ईंट का आयतन होगा वह अपने आयतन के बराबर जो है कि पानी को ऊपर कर देगा, ठीक ना, समझे, यानी अपने आयतन के बराबर जो है पानी को वह हटाएगा, ठीक ना। तो उसमें भी जो इसका आयतन होगा यानी घन का जो आयतन होगा अपने आयतन के बराबर जो है पानी की सतह को उठा देगा। तो यानी कि ये जो आपका उठ गया आठ सही नौ बटा में चौदह, यही ना एच है आपका, मान लीजिए सपोज that, मान लीजिए क्या एच का काम करेगा। तो अब ये घन का जो आयतन होगा बेलन के आयतन यानी जो ये भाग उठा हुआ है इस आयतन के क्या होगा, बराबर होगा। तो त्रिज्या तो कितने की होगी, सात की होगी। यहाँ पर लिखेंगे आप लोग घन का आयतन बराबर क्या, बेलन का आयतन, आयतन, ठीक है। तो घन का आयतन बराबर क्या होता है, ए का क्यू होता है। अब बेलन का आयतन जो होता है पाई आर स्क्वायर क्या होता है, एच, क्योंकि उसका जो भी पानी, अरे भाई बेलनाकार बर्तन है तो जो भी पानी उठेगा तो उस पानी का आकार भी बेलन के ही आकार का होगा। और ये जो पानी विस्थापित करेगा, ये जो घन आपका पानी हटाएगा अपने आयतन के बराबर ही पानी को क्या करेगा, हटाएगा। अरे भाई इसका उसका जितना आयतन रहेगा वो इतना ही तो हटाएगा वो, तो यह जो है बेलन का यानी घन का जो आयतन है हटाएगा कितना पानी, बेलन के आयतन, यानी कि जो बेलन का आयतन यानी कि जो पानी आपका बढ़ रहा है, वृद्धि हो रही है, वह अपने आयतन यानी घन के आयतन के बराबर ही वह पानी को क्या करेगा, हटाएगा, विस्थापित करेगा। इसका मतलब यह हुआ कि जो यह बेलनाकार बर्तन बन रहा है यानी बेलन के आकार का जब उठा हुआ पानी जो उठेगा वह बनेगा तो बेलन का बनेगा, यानी कि जब यह पानी उठेगा तो इसका भी आकार बेलने का होगा, तो यानी कि घन का आयतन बराबर बेलन का आयतन, यानी कि जो भी बेलन का आयतन होगा पानी उठेगा, बेलन, बेलन में जो पानी उठेगा वह बेलन का ही आकार का होगा, और उठा हुआ जो पानी है वह घन के आयतन के क्या होगा, बराबर होगा। क्योंकि क्यों बराबर होगा, क्योंकि घन का जितना आयतन रहेगा ना वह अपने आयतन के बराबर ही पानी को विस्थापित करेगा, यानी कि वह ऊंचा उठाएगा उतना। कंफर्म हो अब? तो यहाँ पर हो जाएगा ए का क्यू बराबर हो जाएगा पाई का मान होता है बाईस बटा में सात, त्रिज्या सात गुणे कितने की है, सात की। अब हाइट कितनी है, आठ सही नौ बटा में आठ सही नौ, आठ सही नौ बटा में चौदह, यानी गुणा कर दीजिए तो यह हो जाएगा आठ चौक को बत्तीस को दो हासिल तीन हुआ, आठ एकम आठ, आठ तीन ग्यारह हो गया। इसमें नौ जोड़ दीजिए, नौ दो ग्यारह को एक हासिल दो, नहीं नौ दो ग्यारह को एक हासिल एक, एक एक दो, यानी एक सौ इक्कीस। यह हो जाएगा कितना, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस बटा में कितना हो जाएगा आपका मेरे प्रिय छात्रों, चौदह। बोलिए कंफर्म है ना। अब यहाँ पर क्या करना है ध्यान दीजिएगा, सात से सात कट गया, सात से कटेगा सात, सात दूनी के चौदह, ठीक, दो से कटा दीजिए तो यह हो जाएगा कितना, ग्यारह हो जाएगा। अब यह हो जाएगा ए का क्यू बराबर हो जाएगा ग्यारह गुणे इक्कीस को क्या लिख सकते हैं, इक्कीस को ग्यारह गुणे ग्यारह लिख सकते हैं कि नहीं। आ यह ए बराबर जब घन यहाँ से हटेगा तो यह करणी में होगा, यानी कि यह तीन तीन का क्यूब मानेगा, यानी तीन तीन का जोड़ा मानेगा, मांगेगा ना, और तीन तीन का जोड़ा का मतलब क्यू, और क्यू का मतलब क्या है, ए बराबर ग्यारह, यानी कि जब ग्यारह का घन बनाएंगे, तीन तीन का जोड़ा बनाएंगे तो कितना ग्यारह निकलेगा उसमें से, एक ग्यारह आपका निकलेगा। तो यानी कि जो आपका घन की कोर की लंबाई है, यही आपसे पूछ रहा था, घन के कोर की जो लंबाई होगी, लंबाई कितना होगी, तो मेरे प्रिय छात्रों आपका ग्यारह सेमी, ग्यारह सेमी होगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। कंफर्म हो, ये तो आपको अच्छी तरह समझ में आया कि नहीं है, समझ में आया, ठीक है। अब इसके बाद आगे बढ़िए, तो उम्मीद होगी ये समझ में आया। अब इसके बाद मैं लेकर चलता हूं आपको सत्ताईस नंबर की तरफ, ठीक है। यदि वीडियो अच्छा लगता है ना, वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, चलिए, और हाँ अच्छा नहीं लगता है तो अनलाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये आपका छब्बीस नंबर रहा। जरा सत्ताईस नंबर के क्वेश्चन का सोल्यूशन देखिए, ध्यान दीजिएगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन इतना सिंपल है ना कि आप सोच भी नहीं सकते हैं, ठीक ना। देखिए कह रहे कि नौ एक्स स्क्वायर, नौ बटा में एक्स स्क्वायर प्लस दे रखा है मेरे प्रिय छात्रों फोर वाई स्क्वायर। करिए इसमें क्या जोड़ा जाए, यानी कि इसमें क्या जोड़ा जाए कि ये फार्मूले के रूप में चला जाएगा। तो बस कुछ नहीं करना है, बहुत ही सिंपल है। देखिए नौ बटा में एक्स स्क्वायर है तो नौ को लिख सकते हैं तीन या एक्स स्क्वायर को लिख सकते हैं एक्स, आप पूरे का घात कितना लिख सकते हैं, सॉरी दो। समझ में आया? प्लस चार को लिख सकते हैं दो, वाई को लिख सकते हैं वाई, आप पूरा घात कितना? दो, क्योंकि फिर इसको हल करेंगे तो इतना आएगा, ध्यान दीजिएगा, इसको हल करेंगे तो फिर आपका इतना आएगा। अब फार्मूला क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा, फार्मूला मैं लिख दे रहा हूँ, ध्यान यहाँ पे A square plus B square कहता है कि ए स्क्वायर हो प्लस बी स्क्वायर हो प्लस टू ए बी होना चाहिए, टू ए बी होना चाहिए। तो इसमें करें क्या जोड़ दें कि यह जो है कि आपका एक पूर्ण वर्ग बन जाएगा। तो यानी फार्मूला कहता है, यहाँ पर देखिए दो गुणे होता है तो दो गुणे लगाइए, ए वाला पद तो ए वाला पद है तीन बटा में एक्स है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल तरीका। और गुणे बी वाला कह रहा है तो बी वाला कितना है टू वाई, यानी कि इसमें कितना जोड़ा जा रहा है, देखिए तीन दूनी के सॉरी दो तीन छः, छः दूनी के बारह, यानी कि बारह वाई बटा में कितना एक्स, क्या किया जा रहा है जोड़ा है, यानी कि बारह वाई बटा में एक्स यदि जोड़ दें तो मेरे प्रिय छात्रों तो ये फार्मूले में चला जाएगा, तीन बटा में एक्स प्लस टू वाई बटा में क्या स्क्वायर है। बहुत सिंपल तरीका ना, ठीक है। तो ये आपका प्रोसेस रहा, यानी कि बारह वाई बटा में एक्स यदि जोड़ दे तो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यानी कि जो हम लोग ऑप्शन की बात कर लें मेरे प्रिय छात्रों, तो ऑप्शन नंबर जो है आपका बारह एक्स बटा में वाई, ठीक है, बारह एक्स बटा में वाई ये भी कैंसिल, छः वाई बटा में एक्स ये भी कैंसिल, बारह वाई बटा में एक्स कन्फर्म, यानी कि बारह वाई बटा में कितना एक्स, जो कि आप लोग का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट था। बहुत सिंपल तरीका, यानी कुछ नहीं करना था, कह रहा था कि आखिर में कितना जोड़ दें कि वह पूर्ण वर्ग हो जाए, ठीक है। यानी कितना जोड़ा जा रहा है आप लोगों का, यानी कि बारह वाई बटा में कितना एक्स यदि हम लोग जोड़ दें मेरे प्रिय छात्रों इसमें आसानी से यह पूर्ण वर्ग बन सकता है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है। चलिए इसके बाद मैं लेकर चलता हूँ आपको 28 नंबर पे। देखिए 28 नंबर भी बहुत सिंपल है, आप सोच भी नहीं सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। हाँ, तो 28 नंबर में क्या कह रहा है, कह रहा है कि P2 बराबर जीरो भाई, देखिएगा P2 बराबर कितना है जीरो, यानी कि यहां पर कह रहा है कि आखिर में px बराबर px बराबर ऑप्शन चार आपके दिए गए हैं ना, तो कह रहे हैं कि आखिर में px बराबर ऑप्शन चार को लिख दे रहे हैं हम, उसके बाद आपको समझा दे रहे हैं। यानी कि दिया है x प्लस टू, ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए, ज़्यादा कंफ्यूजन ना हो। x माइनस टू दिया है, तीसरा ऑप्शन दिया है मेरे प्रिय छात्रों x दिया है, चौथा ऑप्शन दिया है मेरे प्रिय छात्रों आपका दिया है टू एक्स। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर दो है तो यहाँ पर जीरो है ना, तो यहाँ पर x का वैल्यू कितना पुट करना पड़ेगा जी दो। यानी कि वह कहने ये कंडीशन ये आपसे कह रही है कि मेरे प्रिय छात्रों आपका यह कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा कि उसमें दो यदि रखा जाए, कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें आप दो रखें तो वह कितने के बराबर हो जाए, जीरो के बराबर हो जाए। तो इसमें दो रखेंगे दो दो चार, ये ऑप्शन कट, दो रखेंगे दो में से दो घटा जीरो, ये ऑप्शन करेक्ट। इसमें दो रखेंगे तो दो रह जाएगा कट, दो रखेंगे दो दूनी के चार हो जाएगा कट। यानी ऑप्शन नंबर जो है ए बी, बी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है मेरे प्रिय छात्रों, आपका बी करेक्ट है, यानी कि एक्स माइनस टू। बोलिए कोई इसमें दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल रहा, कंफर्म हो।
समझ में आ रहा है ना? चलिए इसके बाद हम आपको लेकर चलते हैं मेरे प्रिय छात्रों, जो है कि 29 नंबर का क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, ये तो 28 नंबर का रहा ना। चलिए 29 नंबर के क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। बहुत सिंपल तरीका है इसका भी, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। बहुत सिंपल ये क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। आप 28 नंबर का आपका हो गया, 29 नंबर का देखिए, ध्यान दीजिएगा, 29 नंबर बहुत सिंपल क्वेश्चन है। कह रहा है कि मैं लिख रहा हूं, आप तुरंत आंसर बताइए, आंसर बताइए। टू एक्स का पावर क्यू दे रखा है प्लस थ्री एक्स स्क्वायर दे रखा है माइनस फोर एक्स प्लस क्या दे रखा है के। कह रहे हैं कि व्यंजक जो है यानी एक्स माइनस टू से यह पूर्णतः विभाजित है, कोई बात नहीं है, एक्स माइनस टू से यह पूर्णतः विभाजित है तब तो अच्छी बात है, तो बराबर इसको जीरो का करके इसका एक्स का मान निकाल लीजिए, एक्स बराबर इधर माइनस उधर जाएगा तो प्लस। ध्यान दीजिएगा, जब पूर्णतः यह विभाजित है तो वह एक गुणनखंड होगा, और जब गुणनखंड यह है तो आप x बराबर दो पे रख करके जो है कि x का मान जो है कि पहले निकाल लीजिए, तो x का मान दो आ गया। अब यही x का मान इसमें रख दीजिए डायरेक्ट, यहाँ पर रख देते हैं दो मल्टीप्लाई दो का क्यू करेंगे ना तो दो दूनी के चार दूनी के आठ, ये तो आपको आता होगा, विस्तार से इसको मैं नहीं बता रहा हूँ। तीन गुणे दो का स्क्वायर दो दूनी के चार माइनस चार गुणे दो और प्लस के बराबर कितना ले लेंगे मेरे प्रिय छात्रों, जीरो। कंफर्म हो, आठ दूनी के सोलह प्लस चार तीन बारह माइनस चार दूनी के आठ प्लस के बराबर कितना हो गया मेरे प्रिय छात्रों, बीस। कंफर्म। अब देखिए छः दो आठ, अब एक एक दो, अट्ठाईस हुआ माइनस आठ प्लस के बराबर कितना हो गया मेरे प्रिय छात्रों, जीरो। घटा दीजिएगा बीस हो गया, प्लस के बराबर कितना हो जाएगा जीरो, तो के बराबर कितना हो जाएगा, ये प्लस में इधर जाएगा तो माइनस बीस, ठीक है। तो के बराबर हो गया ये माइनस बीस। तो आप पहले सोल्यूशन कर लिए होंगे क्योंकि ये बहुत सिंपल क्वेश्चन रहा, ठीक ना। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ तक तो कंप्लीट हम लोग किए, ये उनतीस नंबर था। अब इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आपका तीस, और तीस क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से समझिएगा क्योंकि बहुत ही अटपटा भी क्वेश्चन है और हो सकता है आपको समझ में नहीं आए, और वीडियो को रिपीट करके देखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छी तरह समझ में आ भी जाएगा। चलिए यहाँ से पहले मैं इसको हटा देता हूँ और बात करते हैं तीस नंबर के क्वेश्चन पे। चलिए तीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है ध्यान दीजिएगा। तो जरा तीस नंबर को जरा ध्यान से समझिएगा और उम्मीद होगी कि आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। और हाँ, वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो जाते जाते वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक ना, यदि अच्छा लगेगा तो ही लाइक कीजिएगा। चलिए कह रहा है कि 20 लीटर मिश्रण में तैंतीस सही एक बटा में तीन परसेंटेज अम्ल है, सॉरी बीस परसेंट, बीस नहीं है, चौबीस, चौबीस लीटर हो गया 24 लीटर कोई मिश्रण है, इसमें से जो है कि आपका तैंतीस सही एक बाटा में तीन परसेंटेज जो है ना आपका अम्ल है। क्या है? अम्ल। ध्यान दीजिएगा मेरे प्रिय छात्रों, अम्ल है। अब तो बच गया कितना, सौ में, सौ परसेंटेज में से जो है तैंतीस सही एक बटा में तीन परसेंटेज अम्ल है। तो आपका जो है कि पानी कितना हुआ मेरे प्रिय छात्रों, पानी का परसेंटेज रह जाएगा छाछठ सही दो बटा में तीन परसेंटेज जो है कि पानी रह जाएगा। है क्या हो गया? पानी, इतना उसमें पानी है, ठीक है। अब 24 लीटर तो मिश्रण है, ठीक है, लेकिन इस मिश्रण में जो है कि अम्ल भी है और पानी भी मौजूद है। तो 24 लीटर पर यदि तैंतीस सही एक बटा में तीन परसेंटेज निकालेंगे तो यह 8 लीटर हो जाएगा। कितना लीटर? 8 लीटर। हाई हो जाएगा कितना लीटर मेरे प्रिय छात्रों? 16 लीटर। क लीटर? 16 लीटर। अब आप लोग सोच रहे हैं सर कैसे आप फटाक से निकाल दिए कि पानी कितना है, अम्ल कितना है। देखिए 24 का जो है तैंतीस, तैंतीस, साढ़े तैंतीस परसेंटेज अम्ल है ना, चौबीस का साढ़े तैंतीस परसेंटेज निकाल दीजिए, तीन तिली के ना, तीन तिली के निन्यानवे एक सौ, सौ बटा में तीन। अब परसेंटेज का मतलब क्या होता है? सौ, हर एक मानेंगे इससे ये कट जाएगा, तीन आठ है चौबीस, यानी कि आठ जो लीटर है यह अम्ल हो गया। और चौबीस लीटर में आठ लीटर अम्ल हो गया तो शेष बचा कितना? सोलह लीटर, यानी कि सोलह लीटर क्या हो जाएगा? पानी। अब समझे, या उसका भी निकाल निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चौबीस लीटर पे जो है ये आप जोड़ दीजिए, छतरी अठारह अठारह दो बीस को शून्य हासिल दो, छतरी अठारह दो बीस, दो सौ बटा में तीन का जो है कि सौ परसेंटेज, सौ परसेंटेज का मतलब बटा में कितना? सौ, दो गो जीरो दो गो जीरो कट गया, आ हाई तीन आठ है चौबीस और आठ दूनी के सोलह, यानी सोलह लीटर आपका कितना हो गया पानी। कंफर्म हो? अब देखिए आगे देखिए, और ये कह रहा है, इसको मैं हटा दे रहा हूँ, और आगे कह रहा है कि यदि आ, इसमें पानी मिलाया जाए कि मिश्रण 20% अम्ल हो जाए। आखिर में करें इसमें कितना पानी मिलाएं, इसमें कितना पानी मिलाएं, कंडीशन यहाँ पर मैं बना दे रहा हूँ। करें 24 जो लीटर है ना, इसमें पानी कितना मिलाए कि जो अम्लवा है 20% हो जाए। अम्ल कितना है? 20 परसेंटेज अम्ल, 20 परसेंटेज अम्ल ना, चौबीस, चौबीस लीटर में कितना पानी मिलाएं कि 20 परसेंटेज अम्ल। तो जब 20 परसेंटेज अम्ल होगा तो पानी का परसेंटेज होगा, 80 परसेंटेज पानी होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो जब पानी है में यह मान लेते हैं कि पानी यक्स मिलाया जा रहा है, यक्स लीटर पानी मिलाया जा रहा है, तो जब यक्स लीटर पानी मिलाया जा रहा है तो 20 परसेंटेज अम्ल है, आ 80 परसेंटेज क्या है? पानी। तो 80 परसेंटेज पानी में, ठीक है, 80 परसेंटेज पानी में देखते हैं कितना आखिर में पानी है, कितना आखिर में पानी है, कितना लीटर पानी है। तो ठीक है, कोई बात नहीं है। तो पहले क लीटर था 16 लीटर, 16 लीटर ना, आ इसमें यक्स लीटर जोड़ दिया जा रहा है तो 16 प्लस कितना हो जाएगा? एक्स।
यानी कि अब यह हो जाएगा टोटल 16 प्लस कितना एक्स। बस ये लीटर तो वही रहेगा, ये चेंजिंग नहीं होगा, 16 लीटर आपका वही होगा, जितना पानी आप जोड़ रहे हैं इसमें बस क्या कर दीजिए, जोड़ दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा, अब आपको कुछ नहीं करना है, बस पानी का परसेंटेज निकाल करके इस पानी के क्या कर दीजिए, बराबर कर दीजिए। यह हो जाएगा यक्स प्लस चौबीस गुणे अस्सी, अस्सी परसेंटेज ना, तो अस्सी हो गया। अब बाटा में क्या सौ बराबर कितना लीटर के हो जाएगा, यानी पहले सोलह लीटर पानी था ना, और यक्स लीटर इसमें जोड़ गया है, जितना पहले पानी था ना उसी में जो है कि यक्स लीटर आपको जोड़ देना है, तब आपका अम्ल इतना हो जाएगा, ठीक ना। इतना समझ में आया। अब इसके बाद चलिए इससे इसको कटा दीजिए और दो चौके आठ, दो चौके आठ और ये दो पचे दस, पाँच हो गया। इसके बाद मल्टीप्लाई करा दीजिए तो ये हो जाएगा चार एक्स हो जाएगा, यहाँ पर लिख लीजिए चार एक्स हो जाएगा प्लस चार चौको सोलह को छः हासिल एक, चार दूनी को आठ एक नौ बराबर पाँच से मल्टीप्लाई कर दीजिए, पाँच सोलह पचे अस्सी आप प्लस पाँच कम पाँच एक्स, इसको इधर भेजिए, इसको इधर लाइए तो यह हो जाएगा छियानवे माइनस अस्सी और यह हो जाएगा पाँच, पाँच एक्स माइनस चार एक्स, यह हो जाएगा छियानवे में से अस्सी घटा दीजिए मेरे प्रिय छात्रों तो आपका सोलह हो जाएगा, सोलह बराबर कितना एक्स, यानी कि ये जो आपका है कितना लीटर पानी मिलाना पड़ेगा, सोलह लीटर यदि पानी हम लोग मिला दें, कितना लीटर पानी, सोलह लीटर पानी मिला दें तो आपका अम्ल का परसेंटेज होगा बीस परसेंटेज, ठीक है। क्या रहा है वही पूछ रहा था कितना लीटर पानी मिलाना पड़ेगा। तो उम्मीद है मेरे प्रिय छात्रों ये आपको अच्छी तरह से समझ में आया, और अभी तक समझ में नहीं आया तो एक बार और फिर से रिवाइज करके देखिए, आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। कंफर्म हो। चलिए देखिए इकतीस नंबर कह रहा है कि एक त्रिभुज के कोणों के अनुपात, ध्यान दीजिएगा, एक त्रिभुज है जिनके कोणों का अनुपात, यानी कि कोणों का अनुपात आपका दिया है एक, संबंध है पांच, संबंध है कितना दिया है बारह, इस भुजा का सबसे बड़ा कोण है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा कोणों का आपका अनुपात दिया है, कोणों का क्या दिया है, अनुपात आपका दिया है। करें कि एक त्रिभुज के कोणों का अनुपात एक संबंध है पांच संबंध है जो है कि बारह है, तो आपका कह रहा है कि इस त्रिभुज का सबसे बड़ा कोण क्या है। अब आप लोग पता होगा मेरे प्रिय छात्रों कि जो सबसे बड़ी भुजा होती है, बड़ी भुजा के सामने वाला कोण भी क्या होता है, बड़ा होता है, ये तो आप लोग पता है। देखिए तो हम पूरा आपको बता दे रहे हैं किस तरह से आप लोग, जैसे मान लीजिए कोई भी कोई भी कोण है, जैसे ए संबंध है, बी संबंध है, सी का है, तो यदि आपको पहला कोण निकालना हो ना, कौन सा कोण मेरे प्रिय छात्रों, पहला कोण आपको निकालना होगा तो ए गुणे आपका 180 होता है, बाटा में होता है ए प्लस बी प्लस क्या सी। ध्यान दीजिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अब दूसरा कोण यदि आपको फाइंड करना होगा तो दूसरा कोण के लिए आपका होता है बी गुणे 180 बटा में a plus B plus C. जो कोणों का अनुपात है ना, देख ध्यान दीजिए क्वेश्चन में कोणों का अनुपात दिया है, कोणों का अनुपात दिया है और उन कोणों के अनुपात को जोड़ करके जिस कोण का निकालना होगा मान उसको आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं। तीसरा एंगल, तीसरे कोण के लिए आपका हो जाएगा मेरे प्रिय छात्रों, आपका हो जाएगा सी गुणे आपका होगा सी गुणे 180 बटा में ए प्लस बी प्लस क्या सी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए तो ये तो आपका एक सपोज that मान लीजिए फार्मूला दे दिया, जैसे आपको कोणों का अनुपात दिया है तो यदि पहला कोण निकालना होगा, तीसरा कोण निकालना होगा तो आप ऐसे जो है फटाक से निकाल लेंगे, ठीक है। लेकिन आप लोग पता होगा कि सबसे जो बड़ी भुजा होती है, बड़ी भुजा के सामने वाला भी कोण क्या होता है, बड़ा होता है। यहाँ पर कोणों का अनुपात, तो सबसे इसमें बड़ा का अनुपात कौन सा है, बारह। तो सबसे बड़ा कोण जो होगा आपका बारह वाला होगा। सबसे बड़ा कोण कौन होगा, बड़ा वाला। तो बड़ा कोण निकालने के लिए आपको यहाँ से निकालना पड़ेगा बड़ा कोण, कौन सा कोण, बड़ा कोण, यानी तीसरा नंबर वाला है तो बड़ा कोण बराबर हो जाएगा बारह गुणे एक सौ अस्सी बाटा में तीनों अनुपातों का योग कर दीजिए, यानी कि जो है एक धन पाँच धन कितना है बारह। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सिर्फ आपको समझ लेना है। तो यहाँ से हो जाएगा बारह गुणे एक सौ अस्सी हो जाएगा बाटा में, देखिए बारह और पाँच कितना हो जाएगा सत्रह, सत्रह कितना हो जाएगा अठारह, अठारह से अठारह कटा देंगे तो यह हो जाएगा दस, और दस से गुणा कर दीजिए एक सौ कितना हो जाएगा बीस डिग्री। यानी कि मेरे प्रिय छात्रों सबसे जो बड़ा कोण होगा आपका कितने डिग्री का होगा, एक सौ बीस डिग्री का होगा। यदि सपोज that मान, ये तो आपका आंसर हो गया, ये आपका क्या हो गया आंसर। और हम जो है कि ऑप्शन भी बता देते हैं, ऑप्शन भी दिख रहा होगा आपको, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। और ध्यान दीजिएगा, यदि आपसे पूछता है कि ये बताइएगा सबसे बड़ा कोण कौन सा है, तो 120 डिग्री, यानी कि उससे छोटा कोण कौन सा होगा आपका होगा तीसरा, यानी कि पाँच वाला अनुपात वाला होगा। इसके बाद सबसे छोटा कौन होगा, फर्स्ट वाला, यानी एक संबंध में जो है वह सबसे क्या होगा, छोटा होगा। कंफर्म है, यानी कि ऐसे आपको जिससे जिसको पूछेगा ना उसको आप आसानी से निकाल सकते हैं। सबसे छोटा यदि भुजा पूछता है तो आसानी, अ, सबसे छोटी जो है कि कोण यदि आपसे पूछता है, सबसे छोटा कोण पूछता है आपसे, तो आसानी से आप ऐसे निकाल सकते हैं। तो इस फार्मूले को आप लोग याद रखिएगा हमेशा, जो है कि इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आपका काम करेगा। कंफर्म है। चलिए इसके बाद बत्तीस नंबर देख लीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बत्तीस नंबर में। तो आप जो है कि बत्तीस नंबर देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बत्तीस नंबर का, ठीक ना। आपको सिर्फ समझ लेना है, आपको तो ये पता ही होगा, आप खुद सोल्यूशन कर सकते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। दोनों को जोड़िए और दोनों को जोड़ करके 180 के बराबर कर दीजिए और 180 के बराबर करके x का मान निकाल कर दोनों में क्या कर दीजिए, रख दीजिए, ठीक है। चलिए तो आपको पता होगा मेरे प्रिय छात्रों, कह रहा है कि दो समपूरक कोणों की माप पाँच, पहला कोण देखिए दिया है पाँच एक्स प्लस पंद्रह डिग्री और दूसरा कोण दिया है आपका चार एक्स माइनस छः डिग्री। करें इन दोनों कोणों का योग कितना होता है? एक सौ अस्सी। तो यानी फर्स्ट कोण को जोड़, दोनों को जोड़ दीजिए, पाँच चार कितना हो जाएगा? नौ एक्स, ठीक है। और इसको जोड़ दीजिए, या कितना हो जाएगा? पंद्रह, और ये माइनस है ना तो घटेगा, तो पंद्रह में छः घटेगा कितना हो जाएगा? माइनस प्लस नौ हो जाएगा। दोनों को मैंने जोड़ दिया, जोड़ने के बाद कितने के बराबर हो जाएगा आपका? एक सौ अस्सी के, ठीक है ना। अब ये हो जाएगा नौ एक्स बराबर हो जाएगा अठारह माइनस एक सौ अस्सी और माइनस कितना? नौ, यानी कि एक्स बराबर हो जाएगा, घटा दीजिए एक सौ अस्सी है ना, एक सौ अस्सी में से ना घटाइए, एक सौ कितना हो जाएगा? इकहत्तर, बाटा में नौ हो जाएगा ना। अब यह कटा दीजिए तो नौ एकम नौ हो जाएगा और नौ यानी कि सत्रह में से नौ घटा कितना हो जाएगा? आ, आपका सत्रह में यहाँ से ऐसे डिवाइड कर दीजिए, नहीं तो ठीक ना, एक सौ इकहत्तर है ना, और भाग देना है आपको कितने से? नौ से, तो नौ एकम नौ हो जाएगा, यानी सत्रह में से नौ घटेगा आपका कितना हो जाएगा? आठ हो जाएगा, इक्यासी, नौ नौ इक्यासी, यानी कितना हो जाएगा? उन्नीस, यानी कि एगो एंगल यानी एक्स का जो मान है उन्नीस हो गया। अब यही एक्स का मान हम इसमें रख दीजिए, पहला कोण में कितना है? उन्नीस पचे पंचानवे, उन्नीस पचे पंचानवे हो जाएगा, आप प्लस कितना हो जाएगा? पंद्रह, तो बराबर कितना हो जाएगा? जोड़ दीजिए, तो यानी कि आपका हो जाएगा पाँच पाँच दस को शून्य नौ एक दस एक, एक सौ दस डिग्री का हो गया। दूसरा का कितना का हो जाएगा? यानी उन्नीस चौक उन्नीस तिया उन दुनिया अड़तालीस, उन्नीस तिया कितना होता है जी, यानी कि यह हो जाएगा चार, मल्टीप्लाई कर लीजिए इसे, चार नवा छत्तीस, चार नौ छत्तीस को छः हासिल तीन हुआ, और चार एकम चार, चार तीन सात, उन्नीस चौक छिहत्तर हो जाएगा, ठीक है। और माइनस कितना हो जाएगा? छः, बराबर कितना डिग्री? सत्तर डिग्री, यानी कि ये आपको कितना डिग्री हो गया? सत्तर डिग्री, यानी कि एक हो गया एक सौ दस, एक हो गया कितना? सत्तर डिग्री। ये कंफर्म है ना, टेबल में थोड़ा गड़बड़ हो गया इसलिए आप लोग मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं ना, यानी कि उन्नीस चौक छिहत्तर होता है, ठीक है। अब ये आपका ऑप्शन की बात कर लें तो हम लोग ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। क्या है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यह आपका एक सौ दस हो जाएगा, एक हो जाएगा एक सौ कितना? सत्तर, कंफर्म हो। चलिए इसके बाद बत्तीस नंबर कंप्लीट हुआ, दो कोण पूछ रहा था तो एक आपका एक सौ दस हो जाएगा, दूसरा आपका कितना हो जाएगा? सत्तर का हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तैंतीस नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। देखिए कह रहे कि लॉग फाइव, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आ रहा है। लॉग जो है फाइव दिया है और वन बाई लॉग एक सौ पच्चीस, ठीक ना। अब इसको क्या करना है, कुछ नहीं करना है। देखिए इसको आप ऐसे लिख सकते हैं ना, लॉग पाँच है, इसको एक बटा में जो है पच्चीस को कितना है, पाँच के घात तीन लिख सकते हैं कि नहीं, तो पाँच पच्चीस पच्चीस हो जाएगा। इस घात को ऊपर ले जाइए, यानी कि हर को ऊपर ले जाएंगे तो यह हो जाएगा कितना, लॉग फाइव, यह हो जाएगा पाँच का घात, प्लस में ऊपर जाएगा तो माइनस में, इतना हुआ, यानी कि इसको हम हटा कर ऐसे लिख लाग पाँच घात माइनस थ्री। अब घात के नियम से ये पहल है, यानी कि माइनस कितना हो जाएगा थ्री लाग फाइव बेस फाइव। अब आप लोग को पता होगा कि लाग फाइव यानी कि लाग वाला मान हो और बेस वाला, यानी लाग फाइव लाग फाइव है तो यह एक के बाद, यानी कैसे, क्योंकि लाग ए बेस ए होता है तो यह कितने के बराबर होता है मेरे प्रिय छात्रों, एक के। ये तो कन्फर्म है, आपको बताया गया था। ये आपका हो गया minus three multiply one is equal to minus three, जो कि हम लोग ऑप्शन की बात कर रहे हैं मेरे प्रिय छात्रों, तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, दिक्कत नहीं है, बहुत छोटा छोटा क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग चलते हैं चौंतीस नंबर पे। ये तैंतीस नंबर का रहा। अब चौंतीस नंबर देखिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, वो भी लागी का है, बस आप लोग तुरंत हल कर सकते हैं। चौंतीस नंबर देखिए, स्क्रीन पर आपको दिख भी रहा होगा चौंतीस नंबर। लॉग यदि दो है, दिया है लॉग दो, देखिए ध्यान दीजिए बेस नहीं दिया तो इसका बेस मान सकते हैं भाई दो, कोई दिक्कत नहीं है। बेस सॉरी बेस दस, यानी कि लॉग का बेस नहीं दिया बेस दस माना जाता है, ठीक ना। लॉग दो बेस दस बराबर दिया है दो दशमलव तीन जीरो एक जीरो, और कह रहा है मेरे प्रिय छात्रों की लॉग पच्चीस, लॉग कितने का, पच्चीस का मान होगा, यानी कि लाख पच्चीस का मान पूछ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल क्वेश्चन। तो लाख बेस दस मान सकते हैं ना, बेस दस हो जाएगा, पच्चीस को लिख सकते हैं पाँच घात कितना दो, और लॉग के नियम से यह हो जाएगा दो लॉग पाँच बेस दस, कंफर्म हो। लेकिन लॉग दो का मान दिया, ध्यान दीजिए किसका मान दिया, लॉग दो का, तो इसको आप लोग लिख सकते हैं कोष्टक में लॉग, यानी कि पाँच बाटा में, सॉरी पाँच है ना, क्या इसको दस बटा में दो लिख सकते हैं आप, बेस दस तो है रहेगा ही, लिख सकते हैं या नहीं, ये तो कंफर्म है, क्योंकि दो से फिर दस को कटाएंगे तो आपका इतना हो जाएगा, और फिर यम इंटू एन पे तोड़ दीजिए, यानी कि टू लॉग हो जाएगा, छोटा कोष्टक लगा लीजिए कोई दिक्कत नहीं, लॉग बेस दस, लॉग दस बेस दस माइनस लॉग दो बेस दस, कंफर्म हो। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए ये दोनों का बेस आधार बराबर है, चलिए तो यह लॉग दस बेस दस है तो यह कितने के बराबर, एक के बराबर माइनस, इसका वैल्यू कितना दिया है मेरे प्रिय छात्रों, zero point three zero one zero, confirm हो कि नहीं, एकदम कंफर्म हो ना। चलिए दो गुणे एक में से घटा दो, एक में से क्या कर, करिए घटा, कैसे घटाया जाता है, देखिए इसमें पॉइंट नहीं लगाया तो पॉइंट लगाइए, पॉइंट इसमें लगा है तो पॉइंट के नीचे पॉइंट लगाइए, पॉइंट के पहले जीरो है तो जीरो लगाइए, और पॉइंट के बाद क्या है जीरो है, तीन है, जीरो है और दस, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कुछ अंक नहीं है तो जीरो जीरो आप लोग बना बढ़ा लेंगे, ये तो आप लोग जोड़ घटाना आता होगा पॉइंट वाला, ठीक है ना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए तो ये आपका जीरो हो जाएगा, दस में से एक घटा नौ हुआ, यहाँ पर कितना बचा नौ हुआ, यहाँ पर कितना बचा नौ, नौ में से आप तीन घटा दीजिए कितना हुआ छः, कंफर्म होना। अब यह पॉइंट हो जाएगा, ये हो जाएगा जीरो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका हो जाएगा zero point six nine nine zero, इतना तो आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब इसके बाद मल्टीप्लाई कराइए तो जीरो हो जाएगा, दो नौ अठारह को आठ हासिल एक, दो नौ अठारह एक उन्नीस को नौ हासिल एक, दो छः के बारह, बारह एक हासिल लिया तेरह, पॉइंट एक दो तीन चार अंक पे एक दो तीन चार, चार अंक पे पॉइंट हो जाएगा, यानी कि यह हो जाएगा एक दशमलव तीन नौ आठ। ये कंफर्म हुआ, यानी कि मेरे प्रिय छात्रों एक दशमलव तीन नौ आठ जीरो है तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है मेरे प्रिय छात्रों, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। ये कंफर्म हुआ ना। चलिए इसके बाद मैं लेकर चलता हूँ पैंतीस नंबर के क्वेश्चन की तरफ, जो कि बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। पैंतीस नंबर क्या है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स ठीक है ना। अब यहाँ पर बात करते हैं पैंतीस नंबर का क्वेश्चन जो आपके पास आ रहा है, ठीक है। चलिए चौंतीस नंबर हो गया, पैंतीस नंबर देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। पैंतीस नंबर दिया है क्या, three log x plus two log y minus two बराबर कितना है, जीरो। आपको कह रहा है कि x cube into y square का जो है कि मान कितना होगा, करिए x cube into y square का जो है मान आपका कितना होगा, यही आपसे पूछ रहा है, ज्यादा कुछ नहीं है। देखिए यह हो जाएगा लॉग एक्स घात के नियम से, घात का नियम क्या है देखिए, कहता है कि लॉग यम हो आ बराबर पावर एन, यानी कि लॉग एम का पावर एन, यानी घात में हो तो इसको लिखते हैं एन, घात पहले जाता है, लॉग क्या हो जाता है एम, यानी कि जब इस तरह से दिया रहेगा, यानी कि एन लॉग यम दिया रहेगा मेरे प्रिय छात्रों, बेस तो आप ये मान सकते हैं, ठीक ना। तो इस तरह से दिया रहे तो आपका ये जो गुणांक है यह घात के ऊपर चला जाता है, यानी एम के सर पे, यानी कि यह हो जाएगा लॉग यम के सर पे क्या हो जाएगा एन, और यह हो जाएगा बेस, ऐसे आप लिख सकते हैं। कंफर्म हो? चलिए तो यहाँ पर हो जाएगा उसी तरह से तीन हो जाएगा प्लस, उसी तरह से ये हो जाएगा लॉग वाई स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा इजकल टू, दो माइनस इधर भेज दी दो, कंफर्म है। अब ये जो फार्मूला है मेरे, मेरे प्रिय छात्रों, ये है लॉग, यह हो जाएगा x cube into y cube square का, x cube into y square का, और यह बराबर है टू, टू है ना। अब ध्यान दीजिएगा टू है तो क्या दो को आप लिख सकते हैं दो गुणे एक, दो को आप लिख सकते हैं दो गुणे एक, कंफर्म हो, ठीक है। अब देखिए क्या करना है, ये जो आप एक लिखे हैं दो गुणे एक लिखेंगे मल्टीप्लाई दो होगा। अब एक को क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं लॉग दस बेस क्या दस, तभी तो आपका एक होगा। लॉग दस बेस दस तो वह कितना का कितना हो जाता है, एक के बराबर हो जाएगा, कंफर्म हो ना। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा इसमें किसी में बेस नहीं दिया है, तो मैं पहले ही बताया हूँ कि आप जो है बेस दस ले सकते हैं, बेस दस क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं मेरे प्रिय छात्र, कोई दिक्कत नहीं है, बेस दस माना जाता है। आप लोग पढ़े होंगे लॉग का नियम तो आप लोगों को पता होगा। तो अब देखिए यह हो जाएगा लॉग X cube into Y square base दस हो जाएगा बराबर, ये हो जाएगा लॉग दस के स्क्वायर बेस दस, बेस दस से बेस दस क्या हुआ कट गया, यानी X cube into Y square बराबर हो जाएगा दस, बे दस घात दो है तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा सौ, दस दाम सौ, यानी कि ये आपका आंसर हुआ। यानी कि आपसे क्या पूछ रहा था, हर हाल में पूछ रहा था कि एक एक्स क्यू और इंटू वाई क्यू का जो है वाई स्क्वायर का मान बताइए, तो अब कितना हो गया सौ, जो कि हम लोग का ऑप्शन कौन सा करेक्ट है मेरे प्रिय छात्रों, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। कंफर्म है, सभी चीज़ें आपको अच्छी तरह समझ में आ रही होंगी, ठीक है ना, स्टेप बाय स्टेप समझ में आ रही होंगी, किसी भी प्रश्न में दिक्कत नहीं हो रही होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छा को अच्छा जो है क्वेश्चन आ रहा है आपके पास छत्तीस नंबर का। देखिए तो छत्तीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर हम हटाते हैं इसको और लिखते हैं छत्तीस नंबर को, ठीक है। छत्तीस नंबर है कि लॉग चौदह बटा में पंद्रह माइनस लॉग तीन बटा में पंद्रह, पंद्रह नहीं है पच्चीस है, पच्चीस माइनस लॉग सात बटा में नौ, ठीक है। देखिए एक ही बार मैं कर दे रहा हूँ। अब ये बताइए ये दोनों माइनस में है, लॉग में है, बेस तो दस मान सकते हैं ना, बेस लास्ट में हम लोग दस मान लेंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर भी माइनस है, यहाँ पर माइनस, दोनों में से जब माइनस कॉमन लेंगे तो दोनों में से मान लीजिए माइनस कॉमन हो गया तो ये क्या हो गया प्लस, क्योंकि फिर माइनस से गुणा करेंगे तो आपका उतना हो जाएगा, प्लस मैं कर दिया, एक स्टेप कट गया। यहाँ से हो जाएगा लॉग चौदह बटा में कितना हो जाएगा पंद्रह माइनस, अब ये यम इंटू एन पे चला जाएगा लॉग, यानी तीन बटा में पच्चीस, तीन बटा में कितना हो जाएगा पच्चीस गुणे सात बटा में कितना नौ, तीन एकम तीन, तीन दिल्ली के नौ, आप पच्चीस तिहाई पचहत्तर, पच्चीस दूने के पचास, आप पच्चीस तिहाई पचहत्तर। अब ये हो जाएगा आपका लॉग चौदह बटा में पंद्रह माइनस लॉग और सात बटा में कितना हो जाएगा पचहत्तर, कन्फर्म हो। अब यहाँ पर log m into log n पर तोड़ेंगे आप, log m minus log n पे तोड़ेंगे तो यह हो जाएगा चौदह बटा में पंद्रह गुणे आपका हो जाएगा भिन्न पलट जाएगा, यानी कि पचहत्तर बटा में कितना हो जाएगा सात, m into log m minus n पे, ठीक ना, बटा में होगा तो, यानी कि यह कैसे हुआ है यम बटा में एन, यानी इसका बटा इसका करेंगे ना, यानी कि चौदह बटा में पंद्रह करेंगे, इसका बटा आपका सात बटा में कितना होगा पचहत्तर, यानी कि यम ये पूरा एम है और ये पूरा क्या है एन है, तो भिन्न का बटा भिन्न होता है तो भिन्न पलट जाती है, ये तो आप लोग पता होगा, इसलिए मैं कि कर दिया हूँ पचहत्तर बटा में कितना सात, सात दूनी के चौदह, आप पंद्रह पचे पचहत्तर, यानी कि यह हो जाएगा लॉग। अब मैं बेस ले रहा हूँ, बेस दस, ये हो जाए पाँच दूनी के दस, और लाग दस बेस दस का ये टोटल वैल्यू जो है आपका कितने के बराबर हो जाएगा एक के बराबर हो जाएगा। ये रहा आपका आंसर। फटाक से आप लोग कीजिएगा, ठीक है, मैं मुझे समझाने में समय लगा, कोई बात नहीं, आपको समझ में आना चाहिए। कोई किस कोई भी चीज़ मैं बताता हूँ तो आपको समझाने की पूरा जो है प्रयास करता हूँ कि ताकि आपको अच्छी तरह से सभी क्वेश्चनों का सोल्यूशन समझ में आता रहे, किसी भी प्रश्न में आपको कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है मेरे प्रिय छात्रों। चलिए तो ये आपका छत्तीस नंबर रहा, सैंतीस नंबर के तरफ चलते हैं।
कि सैंतीस नंबर का क्वेश्चन जो है आपको कैसे करना है, ध्यान दीजिएगा। सैंतीस नंबर का क्वेश्चन क्या है देखिए, तो सैंतीस नंबर में दे रहा है एक समकोण त्रिभुज एबीसी। देखिए यहाँ पर एक हम लोग समकोण त्रिभुज बना ले रहे हैं, ए हो गया, बी हो गया और क्या हो गया सी, नाइन्टी डिग्री पर हो। कह रहा है कि दो आसन्न भुजाएँ ग्यारह सेमी व साठ सेमी, यानी कि साठ सेमी तो सबसे बड़ी भुजा, यानी कि कणवा जो है कि साठ सेमी का होगा और जो आपकी ग्यारह सेमी वाली है यह आपकी ग्यारह की, यानी कि आधार होगा। और ये जो लंब का वैल्यू नहीं, दो आसन्न भुजाएँ यानी कि ये और ये, ठीक ना। अब देखिए इसके परिवृत्त की परिधि का मान होगा, इसके जो है कि चारों तरफ जो है एक वृत्त बनाया गया है। तो समकोण त्रिभुज तो आपको ऐसे थोड़ा इसे स्पर्श करना चाहिए, यानी कि थोड़ा मैं इसको फिर, फिर से इसको बना देता हूँ, ठीक ना। तो आपका एक समकोण त्रिभुज ऐसे बन जाएगा और यहाँ से मान लीजिए सपोज यह केंद्र है, केंद्र से ऐसे होकर जाएगा और ये ए बी और क्या हो जाएगा, कन्फर्म। अब ये आपका समकोण पे है, तो ये पूरा यहाँ से यहाँ तक कितना साठ का दिया है, ये आपका कितना है ग्यारह है ना, ग्यारह। अब ये केंद्र आपका ओ है। अब करे परिधि, तो वृत्त की परिधि पूछ रहा है ना, तो परिधि बराबर आपका क्या होता है, आपको पता होगा परिधि बराबर होता है टू पाई आर, यानी टू पाई कितना होता है आर। तो सबसे पहले आपको आर चाहिए, ये पूरा आपका जो है कि व्यास जो है त्रिज्या व्यास की आधी होती है, तो आर बराबर हो जाएगा साठ बटा में दो होगा, और यह कितना हो जाएगा तीस, क्योंकि पूरा यहाँ से यहाँ तक व्यास है, व्यास का काम कर रहा है, तो ये आपका जो है कि साठ जो होगा त्रिज्या कितनी हो जाएगी तीस, तो ये आपका आर बराबर तीस, यानी टू पाई गुणे आर का वैल्यू कितना तीस, यानी तीस दूनी क्या साठ, साठ पाई, यानी कि जो ऑप्शन है हम लोग का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है मेरे प्रिय छात्रों, डी आपका करेक्ट। ये कंफर्म हुआ, कुछ नहीं करना था। कर दिए एक समकोण त्रिभुज है, इसके जो कि बाहर बाहर एक वृत्त, परिवृत्त का मतलब यानी कि उसके चारों तरफ, ठीक ना, उसके चारों जो भी त्रिभुज बनेगा आपका उसके चारों तरफ एक वृत्त है, और वृत्त की परिधि आपसे पूछ रहा है कि वृत्त की परिधि क्या है, हम पहले समकोण त्रिभुज बना लेंगे और इससे वृत्त ऐसा खींचेगा कि इससे स्पर्श करेगा, इससे और इससे, तीनों कोण, तीनों कोणों को जो है कि वह स्पर्श करें, ठीक है। तो आपका ये साठ का हो जाएगा, ये कितने का ग्यारह का, पूरा यहाँ से यहाँ तक साठ का है तो यहाँ से यहाँ तक ग्यारह का त्रिज्या होगी, यानी पूरा साठ है और साठ की आधी त्रिज्या यानी कि व्यास की आधी त्रिज्या होती है, तो साठ है तो आधा करेंगे तो तीस, यानी तीस आपकी त्रिज्या हो जाएगी, कंफर्म है। अब इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए करे एक समकोण त्रिभुज के दो न्यून कोणों का अंतर इतना है, रेडियन है, इन कोणों का मान। अब देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आ रहा है आपके पास, ध्यान दीजिएगा।
अड़तीस नंबर, एक समकोण त्रिभुज के दो न्यून कोणों का अंतर। अब देखिए यहाँ पर एक समकोण त्रिभुज, मैं समझाने के लिए ग्राफ बना दे रहा हूँ आपको। मान लीजिए यह एक्स डिग्री है और ये क्या है, वाई डिग्री है, और समकोण है तो ये कितने का होगा, नब्बे का। आप लोग पता होगा कि जब इसका योग यानी कि एक कोण नब्बे डिग्री का है तो आप एक्स डिग्री और वाई डिग्री जोड़ेंगे तो आपका टोटल नब्बे डिग्री का होता है ना। यानी कि इसको आप लिख सकते हैं यानी एक्स प्लस वाई बराबर, यानी इन दोनों को जोड़ने के बाद आपका नब्बे डिग्री होता है। और नब्बे को यदि पाई में ले जाते हैं तो आप पाई बाई टू लिख सकते हैं इसको, समीकरण नंबर एक मान लीजिएगा। दूसरा दे रहा है दोनों का अंतर, अब इन दोनों का अंतर दे रहा है यानी कि एक्स माइनस वाई बराबर दिया है टू पाई बाई कितना, फाइव, समीकरण नंबर दो बन गया। तुरंत एक्स और वाई का मान हम लोग निकाल लें। वही पूछ रहा था कि इन कोणों का मान है यानी दोनों, यानी इसका इसका मान पूछ रहा है, बस कुछ नहीं करना, जोड़ दीजिए, ये कट गया। एक्स एक्स कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। इन दोनों को जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा सात पाई बटा में कितना, दस, सात पाई बटा में कितना हो जाएगा, दस। देखिए कैसे हुआ, पाई बटा में दो हो जाएगा प्लस टू पाई बटा में पाँच, दोनों का एलसीएम दस होगा, दो दूनी के चार, दो पचे दस, ये हो जाएगा पाँच प्लस या पाँच दूनी के दस हो जाएगा, दो दूनी के चार, मिस्टेक हो रहा है क्या, दो दूनी के चार हो जाएगा और दो पचे दस पाँच, यानी पाँच चार नौ हो जाएगा। यहाँ पर सात नहीं होगा, नौ होगा, कितना होगा, नौ। यहाँ से एक्स बराबर हो जाएगा नौ गुणे एक सौ अस्सी बटा में दस गुणे कितना, दो, कन्फर्म है। इससे ये जीरो कट गया, दो से कटाइए दो नवा अठारह, नौ नवा इक्यासी, यानी कि एक जो कोण है आपका इक्यासी डिग्री का हुआ। एक कोण कितने का हुआ, इक्यासी डिग्री का, ये कंफर्म है। तो जब एक कोण आपका इक्यासी डिग्री का होगा, दूसरा कोण निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यानी इसी में रख दीजिए ना, ये तो एक कोण इक्यासी का तो इक्यासी है। आइए बताइए दोनों का योग एक सौ अस्सी होना, नब्बे होना चाहिए ना, इसका योग इसका योग नब्बे होना चाहिए, तो एगो इक्यासी हो गया तो दूसरा का कितने का होगा आपका नौ का, कितने का, नौ का। यानी यक्स बराबर इक्यासी तो वाई बराबर नौ डिग्री का, कितने डिग्री का, नौ डिग्री का। यानी कि आपका ऑप्शन की हम लोग बात कर लें तो इक्यासी डिग्री और नौ डिग्री, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट। जैसे जैसे कहा है क्वेश्चन में आपको बस वही करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आपसे क्या कर रहा था, कह रहे थे कि दो कोणों का योग जो है आपका दो, कह रहे कि एक समकोण त्रिभुज है के दो न्यून कोणों का अंतर आपका दे रखा है, तो अंतर मैंने घटाना, तो दोनों यानी एगो एक्स मान लीजिएगा एगो वाई, दोनों को घटा दीजिए और अंतर दिया है टू पाई बटा में पाँच। हम लोग जानते हैं कि जो समकोण होता है ना, समकोण में आपका जब दो यानी एक कोण नब्बे का होता है तो इन दोनों को जोड़ने के बाद नब्बे के बराबर आना चाहिए। तो हम मान लेते हैं एक्स वाई को जोड़ने के बाद नब्बे यानी पाई बाई टू, दोनों समीकरण को हल करके एक्स और वाई का मान निकाल। तो इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं उनतालीस नंबर के क्वेश्चन पे, जो कि आपका उनतालीस है। इसके बाद हम लोग चालीस पे चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। उनतालीस नंबर क्वेश्चन देखो, अब यहाँ पर बात करते हैं उनतालीस नंबर का कि एक वृत्त का क्षेत्रफल आपका दे रखा है आपका सौ पाई, क्षेत्रफल दिया है आपका सौ पाई, ठीक है। अब ये कह रहा है कि एक वृत्त है, यहाँ पहले मैं वृत्त बना लेता हूँ। अब ये कह रहा है कि उसके केंद्र से छह सेंटीमीटर, यह वृत्त का केंद्र हो गया, इससे छह सेंटीमीटर की दूरी पर, ध्यान दीजिएगा यहाँ से यहाँ तक आपकी कितनी सेंटीमीटर है, छह सेंटीमीटर की दूरी पर, उसके केंद्र से छह सेंटीमीटर की दूरी पर जीवा की लंबाई, यानी कि यह जो है छह सेंटीमीटर की दूरी है। और ये कह रहा है कि जीवा की लंबाई, यानी कि ये जो जीवा है आपसे पूछ रहा है कि इसकी लंबाई कितनी है, ये मान लीजिए ए बी है, यह ओ केंद्र ओ कितना है ओ। बस कुछ नहीं करना है, क्षेत्रफल दे रखा है तो आपका दे रहा है वृत्त का क्षेत्रफल, तो वृत्त का क्षेत्रफल आपको पता है कि जो है वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर क्या स्क्वायर बराबर आपको कितना है दिया है सौ पाई, पाई से पाई कट गया तो आर बराबर कितना हो जाएगा वर्गमूल, यानी सौ का वर्गमूल कितना हो जाएगा दस, यानी कि ये जो आपकी त्रिज्या होगी कितने की होगी दस। अब ध्यान दीजिएगा ये आपका बन रहा है क्या, एक समकोण त्रिभुज बन रहा है। अब इसमें से ये कर्ण पता है, लंब पता है, तो आसानी से आर निकाल लें, आधार निकाल लें। अब जब आप लोगों को पता होगा कि केंद्र से जब जीवा क्या दे रखा है, जीवा है ना, जीवा की लंबाई पूछ रहा है। आप लोग पता है कि जब केंद्र से जीवा पर लंब डालते हैं तो जो आपका केंद्र होता है जीवा के दो बराबर भागों में क्या करता है, बांटता है। तो आप जो है कि इतना भाग निकाल लेंगे, उसका दोगुना कर देंगे तो पूरा जीवा निकल जाएगी। तो पहले ये भाग निकाल लें, और इस भाग को यानी कि आधार कहते हैं, आधार बराबर होता है कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर। तो सौ का दस का स्क्वायर सौ माइनस यह हो जाएगा छत्तीस, और घटा देंगे तो दस में से छः घटेगा चार, नौ में से तीन घटेगा छः, चौंसठ हुआ। और चौंसठ का वर्गमूल, वर्गमूल लेते हैं ना, अब वर्गमूल कितना हो जाएगा आठ, यानी कि ये जब आठ का होगा तो ये दोनों भाग बराबर है तो ये भी कितने का होगा आठ, तो आठ आठ सोलह, यानी कितना हो जाएगा सोलह। जो आपका जीवा है, जो आपकी क्या है जीवा है, तो जीवा बराबर हो जाएगा क्या सोलह, यानी कि आप ऐसे भी लिख सकते हैं दो मल्टीप्लाई आठ बराबर कितना सोलह। जो जीवा है आपकी जीवा की लंबाई कितनी हो जाएगी मेरे प्रिय छात्रों सोलह सेमी होगी, जो कि ऑप्शन की बात कर लें हम तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट। ये समझ में आया, बहुत ही अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अब जो कि आपका इस वीडियो का ये अंतिम क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं है कि मैं बस सिर्फ ग्राफ बना करके आपको समझा देता हूँ, आप खुद ही निकाल सकते हैं, देखिए। और हाँ, ये आपका अंतिम क्वेश्चन है, और वास्तव में वीडियो ये जो है आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए चालीस नंबर का क्वेश्चन का सोल्यूशन हम दिखाते हैं भाई, चालीस नंबर, ठीक है। देखिए ये अंतिम क्वेश्चन है ना, ठीक है, और ये आपका छायांकित भाग है, ठीक है।
पूरा ये छायांकित भाग है, ध्यान दीजिएगा, आपको ग्राफ में भी दिख रहा होगा, पूरा छायांकित भाग है, ठीक ना। इसमें दो, इसमें कितने त्रिभुज बने हैं देख रहे हैं ना, एगो ये त्रिभुज है, समझा दे रहा हूँ, ये तो आपको ग्राफ दिख रहा होगा, आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। ये आपका एगो त्रिभुज समकोण बनना है, एक दुगो, दुगो समकोण त्रिभुज बनना है। और आप लोगों को पता होगा कि समकोण त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है एक बटा में दो आधार गुणे ऊंचाई होता है। आज जब दुगो बना है एक ही में तो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे ना, एक ही बार मैं हल कर दे रहा हूँ। करीब छायांकित भाग के लिए, किसके लिए, छायांकित, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग, छायांकित भाग का क्या क्षेत्रफल, तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल के लिए आपका फार्मूला देखिए। अब पूरा छायांकित भाग का है तो अब ये इतना जो है आपका अर्धवृत्त है, तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर बाई क्या टू। अर्धवृत्त का क्षेत्रफल ऊपरा जो है समकोण दुगो बना है, तो दुगो समकोण बना है तो दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, दुगो बना है तो आएगो के लिए होता है एक बटा में दो, आधार क्या होता है, आधार गुणे क्या ऊंचाई होता है ना, आधार गुणे ऊंचाई होता है। तो ये आपका हो जाएगा पाई, पाई का मान बाईस बटा में कितना हो जाएगा सात गुणे त्रिज्या। देखिए ये जो है आपकी त्रिज्या काम करेगी, ये इतना सात की जो त्रिज्या है दे रखा है, तो त्रिज्या आपकी सात यानी कि सात गुणे कितना हो जाएगा सात, अब बाटा में कितना है दो, कंफर्म है। अब देखिए कुछ नहीं करना है, बहुत सिंपल है। अब ये पूरा ऊंचाई सत्रह की है, सत्रह में से सात ये वृत्त का है, अर्धवृत्त का है, तो शेष भाग कितने का, यानी कि ये वाला जो भाग आपका दस बचा, ये आपका कोण की ऊंचाई होगी, समकोण त्रिभुज की ऊंचाई होगी, ठीक है। और ये जो आपका सात का है तो ये भी सात का होगा, ये भी कितने का होगा सात, क्योंकि यहाँ से आता त्रिज्या तो ये सात का होगा, तो लंब आपका दस हुआ, आधार सात हुआ, यानी कि यह हो जाएगा दो से दो कटा दीजिए, यानी प्लस आधार यानी कि सात और गुणे ऊंचाई कितने की है दस की, दो से दो कट गया ग्यारह हो गया, सात से सात कट गया, ठीक ना, यानी कि यह हो ग्यारह सत्तर सतहत्तर हुआ, आ प्लस सात दहा में सत्तर हुआ, जोड़ दीजिए सात हो गया, सात सात चौदह हो गया, यानी एक सौ सैंतालीस कितना हो मेरे प्रिय छात्रों, एक सौ सैंतालीस सी एम स्क्वायर, एक सौ सैंतालीस क्या हुआ सी एम स्क्वायर, जो कि ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, कंफर्म हुआ। तो उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों जो भी मैं क्वेश्चन बताया हूँ इस वीडियो में अच्छी तरह से आपको समझ में स्टेप बाय स्टेप आ गया होगा। और हाँ, वास्तव में अभी तक का वीडियो अच्छा लगा है तो जाते जाते वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। साथ में हमारे नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है कि जुड़ जाइएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिए ताकि जब भी इस टाइप की वीडियो आपके लिए अपलोड की जाए समय से नोटिफिकेशन पहुंचते रहे। देखिए इसमें कुछ नहीं करना था, ये सबसे पहले इसका क्षेत्रफल इसका क्षेत्रफल दोनों का निकाल लीजिए एक ही में, और दोनों का क्षेत्रफल निकाल कर एक ही में क्या कर दिए जोड़ देंगे तो आपको पता चलेगा कि टोटल जो है आपका छायांकित भाग है कितना है। चलिए दोस्तों ये आपको समझ में आ गया होगा अच्छी तरह से। चालीस नंबर का क्वेश्चन जो है कंप्लीट हुआ। और देखिए दे रहा है कि दर्शित चित्र में वृत्त की जीवा क्यू आर का मान होगा। देखिए एक वृत्त बनाया है तो मैं भी एक ग्राफ बना लेता हूं, आपको समझाने के लिए मैं एक बना दे रहा हूं, ठीक ना।
ये आपका दे रखा है, यहाँ पर बिंदु P है और ये आपकी एक जीवा है, ठीक है। ये आपका R है, ये आपका क्या है, Q है। यहाँ पर आपका एक केंद्र है और इस केंद्र से इस पर क्या डाला जा रहा है, लंब, यानी O हो गया, ये क्या हो गया, N, ठीक है। और ये आपका दे रखा है, कोई बात नहीं है, ये आपका दे रखा है S। इसमें दिया है क्वेश्चन में दे रखा है पी एस बराबर दिया है बारह और पी क्यू जो है बराबर दिया है क्या, आठ। तो कह रहा है कि क्यू आर का मान बताइए, किसका मान बताना है, क्यू आर, यानी क्यू और आर, यानी इसका जो है कि वैल्यू बताना है कितना होगा। जिसमें से पी एस की वैल्यू दे रखा है बारह, पी एस ये टोटल बारह है, पी क्यू का दे रखा है यहाँ से यहाँ तक क्या है आठ। आप लोगों को पता होगा कि इस टाइप का ग्राफ कभी भी बनता है तो आपका होता है कि पी एस का स्क्वायर बराबर होता है पी आर, या ऐसे कर लीजिए पी क्यू गुणे आपका पी आर, यानी कि इसका जो स्क्वायर होता है, इसका स्क्वायर जो होता है इस पूरी लंबाई के और इसके बाद क्या क्यू पी, यानी कि बाहर वाला जो हिस्सा बचेगा इसके बाद इसके गुणनफल की क्या होता है, बराबर होता है। यानी कि ये आपका एक फार्मूला है, यानी पी एस स्क्वायर बराबर हो जाएगा पी क्यू गुणे पी आर, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, पी एस दे रखा है बारह का स्क्वायर बारह, और पी क्यू कितना दे रखा है, आठ दे रखा है। पी आर, ध्यान दीजिए पी और आर यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है दो खंडों में टूटी हुई है, यानी कि एक को कहते हैं क्यू आर, यानी ये हिस्सा आपका क्यू आर है और दूसरा क्या है पी क्यू है। आप पी क्यू जब हो गया तो क्या पी क्यू का वैल्यू दे रखा है कितना, आठ, कोई बात नहीं रख लें, यह हो जाएगा एक सौ चौवालीस हो जाएगा बराबर आठ कोष्टक में हो जाएगा क्यू आर प्लस आठ। अब इससे कटाएंगे तो यह कितना हो जाएगा आपका अठारह होगा, यह हो जाएगा क्यू आर प्लस आठ, आठ को इधर भेज दीजिए तो यहाँ से आपका हो जाएगा मेरे प्रिय छात्रों क्यू आर बराबर हो जाएगा अठारह माइनस कितना हो जाएगा आठ, और यहाँ से आपका क्यू आर बराबर हो जाएगा मेरे प्रिय छात्रों कितना दस। जो आपसे पूछ रहा था ना, कह रहा था कि क्या क्यू आर का मान होगा, तो क्यू आर का जो मान होगा ये जो हिस्सा इतना है आपका कितना हुआ दस। उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों सभी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप समझ में आ गई होगी, ठीक है। चलिए तो हम लोग ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर जो है डी करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है, डी आपका करेक्ट। इतना कंफर्म हुआ। चलिए इसके बाद हम लोग चलते हैं जो है कि बयालीस नंबर क्वेश्चन पे। इतना समझ में आया। इसके बाद देखिए बयालीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सिर्फ आपको परिभाषा याद होनी चाहिए, ठीक ना। देखिए बयालीस नंबर क्वेश्चन कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा आपको स्क्रीन पे दिख भी रहा होगा। करें किसी समांतर चतुर्भुज के विकर्ण समान लंबाई के और परस्पर लंब। देखिए किसी कोई भी यदि समांतर चतुर्भुज हो, यदि उसके विकर्ण समान होते हैं उसके विकर्ण क्या हो, समान हो और परस्पर लंब की स्थिति में होते हैं, तो यानी कि ये जो आपका ऐसे बनता है, तब कैसे ऐसे बनता है, इसमें विकर्ण जो है आपके बराबर यदि हो, विकर्ण की लंबाई क्या हो, बराबर, यानी कि ये विकर्ण इस विकर्ण के बराबर हो और एक दूसरे के लंब जब होता है तो इस समय बनता है क्या, वर्ग। इस समय क्या बनता है, वर्ग बनता है, क्योंकि यदि 90 डिग्री पर हो और उनके विकर्ण यदि बराबर हो और एक दूसरे के वो लंब भी हो तो वह आपका होता है क्या, वर्ग। क्या होता है, वर्ग होता है। आप तो आपको तो ये पता होगा, यानी कि ये कैसा निर्माण करेगा, वह होगा, यानी कि वह समलंब होगा या वर्ग होगा, समचतुर्भुज होगा और क्या आयत होगा। तो यानी कि जो वर्ग एक ऐसा है ना जिसमें विकर्ण की लंबाई क्या होती है, बराबर होती है, और वह नब्बे डिग्री के। देखिए ध्यान दीजिएगा, विकर्ण की लंबाई बराबर भी हो और वह कितने का हो, नब्बे डिग्री का हो। कितने का हो, नब्बे डिग्री का हो, यानी कि एक दूसरे के जो यह लंब है यह नाइन्टी डिग्री के जब बनाते हैं और विकर्ण यदि बराबर होता है तो उस समय बनता है क्या, वर्ग। कंफर्म है। तो हम लोग का जो है कि ऑप्शन नंबर जो है बी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है मेरे प्रिय छात्रों, बी, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है आपका बी करेक्ट है। इतना समझ में आया अच्छी तरह से। चलिए इसके बाद हम लोग ये तो सोल्यूशन कर चुके हैं, तिरालीस नंबर का, बयालीस नंबर का हो गया। अब जरा समझ लीजिए तिरालीस नंबर का, ठीक है। अब तिरालीस नंबर का क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। करे एक समांतर चतुर्भुज के आधार संगत शीर्षलंब से चार गुना है, यदि समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, देखिए समांतर चतुर्भुज है तो समांतर चतुर्भुज आप लोग ऐसे बना लेंगे, समझाने के लिए मैं बना दे रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो फार्मूले के अनुसार हम लोग कर दें। अब ये एक दूसरे क्या है, यहाँ लंब है, ठीक, तो यह मान लीजिए यह समांतर एक चतुर्भुज हो गया। अब ये लंब हो गया, कह रहे कि लंब का आधार यानी कि समांतर चतुर्भुज का जो आधार, ये जो आपका हिस्सा यहाँ से यहाँ तक है, यानी कि ये यहाँ से यहाँ तक जो नीचे वाला हिस्सा है, कह रहे लंब का चार गुना है, तो लंब मान लेते हैं एक्स है तो चार गुना का कितना हो जाएगा, चार एक्स हो जाएगा ना, चार गुना कितना, चार एक्स हो जाएगा। अगर इसका जो क्षेत्रफल है ना, क्षेत्रफल दे रहा है कितना, चौंसठ दे रखा है, कितना, चौंसठ। तो आपको पता होगा कि समांतर चतुर्भुज का क्या, समांतर चतुर्भुज, हाँ पता होगा कि समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल का फार्मूला होता है आधार और गुणे क्या, ऊंचाई, यानी कि ऊंचाई गुणे आधार या आधार गुणे ऊंचाई। तो आपका क्षेत्रफल दिया है चौंसठ, आधार है चार एक्स, ऊंचाई है कितना एक्स, तो कटा दीजिए चार एकम चार हो जाएगा और चार छके चौबीस, अब बराबर हो जाएगा एक्स एक्स में एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ से जब इसका वर्गमूल लेंगे, स्क्वायर हटाएंगे तो ये अंडर रूट में जाएगा, तो यानी कि यह अंडर रूट में जब जाएगा तो अंडर रूट में कितना हो जाएगा सोलह, यानी कि एक्स बराबर सोलह, कड़ी में सोलह हुआ, एक्स बराबर कितना हो जाएगा, जब यक्स का मान चार, यानी कि जब आ लंब जो चार है, लंब जो है कितना है चार, लंब तो चार हो गया, अगर आधार लंब का चार गुना है तो चार चौको सोलह, यानी कि आधार कितना हो जाएगा आपका सोलह हो जाएगा, चार गुणे एक्स होगा यानी चार चौको सोलह। तो हम लोग ऑप्शन की बात कर ले मेरे प्रिय छात्रों, तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट, ऑप्शन नंबर क्या है सी आपका करेक्ट है, सोलह सेमी, ठीक है। तभी तो यदि आपका यह चार का हो तो चार चौको सोलह होगा कि नहीं होगा, आधार सोलह हो जाएगा। और सोलह चौके चौंसठ, इनका आपस में मल्टीप्लाई करें तो आपका चौंसठ आना चाहिए। कंफर्म है? चलिए, उम्मीद होगी ये आपको अच्छी तरह से ये भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं चौवालीस नंबर का। बहुत सिंपल क्वेश्चन आ रहा है चौवालीस नंबर, आप फटाक से आंसर बता दे सकते हैं, ज़्यादा सोल्यूशन भी नहीं करना है, ठीक है। देखिए अब हम बात करते हैं चौवालीस नंबर के क्वेश्चन की तरफ। तो चौवालीस नंबर क्या है, एक वृत्त के व्यास, मैं ग्राफ बनाकर समझा देता हूँ भाई, ठीक है, नहीं तो हम लोग डायरेक्ट भी कर ले कर सकते हैं। एक वृत्त है, ये जो आपका व्यास है, वृत्त का क्या है, व्यास, कोई दिक्कत नहीं है। करेगी निर्देशांक आपका दिया है, एगो दिया है दो कामा दस और दूसरा का दिया है क्या, बारह कामा चार दिया। और करे केंद्र का निर्देशांक, तो केंद्र का निर्देशांक क्या, यानी कि इसका इसका यदि केंद्र निकालेंगे तो मध्य बिंदु होगा। और मध्य बिंदु का निर्देशांक आपको पता होगा कि यह आपका एक्स वन होता है, ये वाई वन होता है, ये एक्स टू होता है और क्या वाई टू। इनको इनको जोड़िए दो से भाग, इनको इनको जोड़िए दो से भाग, यानी कि माइनस बारह प्लस बारह, सॉरी माइनस दो प्लस बारह बटा में दो, तो बारह में से दो घटा दस बटा में दो, यानी कि दो पाँचे दस, पाँच हो गया। इनको इनको जोड़िए दो से भाग कर दीजिए। मध्य बिंदु को हम बताए थे आपको, बिल्कुल क्लियर कर दिए थे कि कैसे आप लगाएंगे, यानी कि इसका मध्य दो बिंदु दिया हो, उनका मध्य बिंदु निकालना हो तो यदि अनुपात यानी अंतर विभाजन करता है, वाई विभाजन करता है, सब कुछ हम लोग पढ़ चुके हैं, फार्मूला भी आपको मैं बताया हूँ। तो ये आपका हो जाएगा, कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा बटा में दो, दो तीन छः, यानी कि जो आपका केंद्र का निर्देशांक होगा मेरे प्रिय छात्रों पाँच और कितना होगा तीन। ये रहा आपका आंसर। और हम लोग मिला लेते हैं भाई, ऑप्शन कौन सा मिल रहा है, ऑप्शन जो है हम लोग का ए मिल रहा है पाँच और तीन, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, कंफर्म। ये तो आपको अच्छी तरह अच्छी तरह से सभी चीज़ें समझ में आ रही हैं, ठीक है। अब जरा समझिएगा, ये तो आपका चौवालीस नंबर रहा। अब बढ़ते हैं पैंतालीस नंबर की तरफ। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आया पैंतालीस नंबर, जो आपका कह रहा है कि अनुपात विभाजित कर रहा है ना, बस कुछ नहीं करना है, बस फार्मूला आपको पता होना, तुरंत आप फटाक से लगा लेंगे, ठीक ना। देखिए तो जब आप यक्स अक्ष को विभाग, ये क्या कर रहे हैं, अनुपात दिया है, ध्यान दीजिएगा मैं ग्राफ भी बना दे रहा हूँ। यह आपका एक बिंदु आठ हो जाएगा और ये पाँच हो जाएगा, दूसरा बिंदु हो जाएगा माइनस तीन और क्या माइनस सात। करेगी अनुपात जिसमें बिंदु इतना और इतना से खींचा गया रेखाखंड एक्स अक्ष से विभाजित। ध्यान दीजिएगा, कोई भी रेखा यदि एक्स अक्ष पे काटती है तो y बराबर क्या होता है, जीरो। जब एक्स अक्ष को काटेगी, एक्स अक्ष को काटने पर y बराबर क्या होता है, जीरो, और y अक्ष को काटने पर x बराबर क्या होता है, जीरो। यदि कोई भी रेखा x अक्ष पे काटती है तो y बराबर जीरो होता है, और y अक्ष पे काटती है तो x बराबर क्या होता है, जीरो। तो ये आपको प्रश्न में दे रखा है कि ये x अक्ष पे काट रही है, इसका मतलब कि y बराबर क्या होगा, जीरो होगा। आइए कर मान लीजिए कि यहाँ पर यह बिंदु है, यह m1 हो गया, ये क्या हो गया, m2 हो गया। आपको पता ही होगा ये जो बिंदु होता है x और क्या होता है, y। जब x अक्ष पे काट रही है तो y बराबर जीरो। अंत विभाजन किया y विभाजन यानी अंत विभाजन लगा दीजिए फार्मूला। दो फार्मूला होता है, एक y विभाजन होता है, एक अंत विभाजन होता है, ठीक ना। यानी कि y विभाजन वाला लगा दीजिए, जो आपको प्लस वाला जो होता है, यानी कि यह हो जाएगा m one y two plus M one Y two plus M two Y one बटा में क्या, M one plus M two. यह तो अंत विभाजन के, ऐसा समझ लीजिए अंत विभाजन के लिए, ठीक ना। ये किसके लिए, अंत विभाजन के लिए है। तो कह रहा है कि हाँ एक्स अक्ष से, से विभाजित होगा, यानी कि अनुपात आपसे पूछ रहा है, तो y का मान जीरो हो जाएगा। ये आपका एक्स वन हो गया, वाई वन हो गया, ये आपका एक्स टू हो गया और क्या हो गया, वाई टू। तो अब देखिए वाई टू का मान माइनस सात है, तो माइनस सात यम हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा माइनस सात यम वन हो जाएगा, प्लस वाई वन का मान कितना है मेरे प्रिय छात्रों, पाँच है, तो पाँच एम टू हो जाएगा, बटा में M one plus M two का तो पता ही नहीं है। तिर्यक जब आप गुणा कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा माइनस सात एम वन हो जाएगा प्लस फाइव एम टू हो जाएगा, बराबर आपका जीरो हुआ ना। सात वाले को उधर भेज दीजिए तो फाइव एम टू बराबर हो जाएगा सात एम वन, और एम वन बटा में एम टू निकालना है ना, तो ये आपका हो जाएगा पाँच बटा में सात, यानी इसका गुणांक इसका बटा लगाइए, इसका गुणांक इसका बटा लगाइए, यह हो जाएगा एम वन बटा में क्या एम टू। यानी कि जो अनुपात की हम लोग बात करें तो एम वन संबंध एम टू जो है बराबर पाँच संबंध किसके सात, जो अनुपात होगा पाँच संबंध कितने का होगा मेरे प्रिय छात्रों, सात का होगा, ठीक है। तो ऑप्शन की हम लोग बात कर लें, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट मिल रहा है, पाँच संबंध है सात। ये तो अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये आपका फार्मूला रहा है, इस फार्मूले को आप लोग याद रखिए। कभी भी देखिए माइनस वाला जो होता है ना, यहाँ पर कभी कभी माइनस भी होता है, तो माइनस वाला ज़्यादा तौर से उपयोग नहीं, हमेशा जो है प्लस वाला है। और हाँ, ये नहीं कि आंसर आपका गलत हो जाएगा, आंसर आपका सेम आएगा, ये नहीं कि आपका गलत हो जाएगा, ठीक ना, आंसर सेम आएगा, यानी वाई बराबर से आप लगा लेंगे। कन्फर्म है, अच्छी तरह समझ में आ गया होगा आपको। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका जो है कि आ, नहीं यहाँ पर प्लस है ना, आ, यहाँ प्लस तो अंतर विभाजन इतना तो समझ में आया। अब देखिए मैं क्लियर कर देता हूं, ये आपका अंतर विभाजन वाला है। जब यहाँ पर आप प्लस लगाएंगे ना तो आपका होता है अंतर विभाजन से, और यदि माइनस लगा देते थे ले, लगा देते हैं तो वही क्या हो जाता है, वाई विभाजन। और हाँ, एक बात याद रखिएगा, जब आपका ना वाई विभाजन करता है तभी आप माइनस वाला लगाइएगा, यदि वाई विभाजन नहीं करता है और ना ही अंतर विभाजन करता है तो हमेशा आप लगाएंगे क्या, अंतर विभाजन का फार्मूला। ठीक है, यानी कि ये कौन सा फार्मूला, किसका फार्मूला है, अंतर विभाजन का। यदि यहाँ पर माइनस कर देते हैं तो वह किसका हो जाएगा, वाई विभाजन का हो जाएगा। तो हमेशा जो है कि आप लगाइएगा अंतर विभाजन, जब आपका क्वेश्चन में कहता है कि वाई विभाजन कर रहा है तभी आप लगाइएगा माइनस वाला। यदि वाई विभाजन और अंतर विभाजन दोनों में से कोई भी नहीं कर रहा है तो हमेशा आप अंतर विभाजन लगाएंगे, और अंतर विभाजन पूछता है तो अंतर विभाजन तो वाला तो लगाएंगे ही, यदि वाई विभाजन पूछता है तो वाई विभाजन लगाएंगे। ये नहीं कि अंतर विभाजन पूछ नहीं रहा है, नहीं वाई विभाजन पूछ रहा है तो आप वाई विभाजन का लगा देंगे तो मिस्टेक हो जाएगी, गलत हो जाता है, उसका आंसर सही आपका आएगा नहीं। ठीक है, तो उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, कंफर्म है। चलिए इसके बाद मैं लेकर आपको चलता हूँ प्रश्न नंबर जो है आपका, इसका आंसर एक करेक्ट था, इसमें ज़्यादा समय लगा। प्रश्न नंबर छियालीस की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। तो ये अंतर विभाजन वाई विभाजन याद रखिए कब आप लगाएंगे, ठीक ना। इसमें अंतर विभाजन वाई विभाजन कुछ नहीं दे रहा था तो आप अंतर विभाजन वाला लगाएंगे। कौन सा अंतर विभाजन वाला? जब देखिए ऐसे समझ लीजिए ना कि, कि जब आपका वाई विभाजन कहता है, वाई विभाजन पर काटती है रेखा, तो आप तभी लगाइएगा माइनस वाला, नहीं अन्यथा हमेशा आप प्लस वाला। ठीक है, छियालीस नंबर क्वेश्चन देखिए। छियालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बिंदु दिया है, दो बिंदु दिया है आपका, P बराबर दे रखा है, ये Q है, ठीक है। बिंदु P का मान दिया है टू माइनस वन, इसके बाद Q वाला मान दिया है K और वन, और इनके बीच की टोटल दूरी दे रखा है मेरे प्रिय छात्रों टू अंडर रूट टू। आपको पता होगा कि बीच की दूरी बराबर क्या होता है, अंडर रूट में x one minus x two का होल स्क्वायर या x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस होता है y two minus y one का होल स्क्वायर या y one minus y two का क्या होल स्क्वायर। ठीक है, तो दूरी का फार्मूला का सूत्र क्या होता है मैं लिख देता हूं पहले। दूरी बराबर होता है अंडर रूट में x one minus x two का क्या whole square plus y one minus y two का क्या होल स्क्वायर। ये तो आपको पता होगा। तो ये एक्स वन है, वाई वन है, ये एक्स टू है और क्या है वाई टू। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। दूरी दे रखा है दो अंडर रूट दो, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये दो अंडर दो हो गया, पहले लिख लीजिए, इसके बाद समझ में आपको अच्छी तरह से एक्स वन का है कितना है दो, माइनस एक्स टू कितना है के का स्क्वायर प्लस वाई वन क्या क्या है माइनस वन और माइनस वाई टू कितना है वन का स्क्वायर। कन्फर्म है भाई? चलिए दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो यह हो जाएगा दो दूनी के चार गुणे दो हो जाएगा, और ये करनी हट जाएगी, दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो यह हो जाएगा टू माइनस के का स्क्वायर होगा। इतना कन्फर्म हो आप लोग, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। इसके बाद प्लस वन वन टू हो जाएगा, टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हो जाएगा चार दूनी के आठ, चार को इधर भेजिए आठ, और ये चार प्लस में इधर आएगा तो माइनस चार हो जाएगा, टू माइनस के का क्या हो जाएगा स्क्वायर हो जाएगा, घटा दीजिए तो ये हो जाएगा चार बराबर हो जाएगा टू माइनस के का क्या स्क्वायर। यहाँ पर आ जाता है मेरे प्रिय छात्रों टू माइनस के का क्या स्क्वायर बराबर हो जाएगा चार, तो टू माइनस के बराबर हो जाएगा, ये अंडर ये स्क्वायर है, स्क्वायर आप यहाँ से हटाएंगे तो ये करणी में जाएगा, करणी का मतलब वर्गमूल, और चार का वर्गमूल हो जाएगा दो, चार का वर्गमूल दो। आज जब भी आप वर्गमूल निकालते हैं प्लस और माइनस लगता है, तो दो को इधर भेज देंगे तो ये प्लस माइनस लग गया, तो एक बार प्लस ले लीजिए, नहीं है तो ये हो जाएगा टू माइनस के बराबर हो जाएगा टू, तो यह हो जाएगा के बराबर हो जाएगा टू माइनस टू, यानी कि यह के बराबर हो जाएगा कितना जीरो, के का मान जीरो जो कट हुआ जो कि ऑप्शन में नहीं है। अब इसके बाद माइनस चिन्ह लेंगे यदि हम लोग, तो माइनस चिन्ह लेंगे तो यह हो जाएगा टू माइनस के बराबर हो जाएगा माइनस टू, तो माइनस के बराबर हो जाएगा उधर भेजिएगा तो माइनस टू माइनस टू यानी के बराबर हो जाएगा, यह हो जाएगा फोर, माइनस माइनस कट गया, के बराबर क्या हो जाएगा, के के दो वैल्यू है, एक तो जीरो है, एक तो कितना है चार, लेकिन आप सनावा में जो है कि जीरो नहीं दिया है तो आपका सिर्फ चार ही दिया है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्या करेक्ट हो जाएगा मेरे प्रिय छात्रों, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया ना। चलिए तो ये छियालीस नंबर रहा। सैंतालीस नंबर के, के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर देखिए संरेख, आपको पता होगा कि जब तीन बिंदु दिए गए हैं वह तीनों संरेख तभी होते हैं जब इनका क्षेत्रफल यदि जीरो के बराबर हो, तो यह तीनों बिंदु कैसे होते हैं, संरेख होते हैं। तो संरेख दिया है तो इसका मतलब इसका क्षेत्रफल कितना होगा, जीरो होगा, होगा ना। तो बस मैं फार्मूला रख करके आपको जो है कि बता देता हूँ कैसे आप सोल्यूशन करेंगे, मैं सोल्यूशन भी करा देता हूँ। चलिए तो ये छियालीस नंबर रहा। सैंतालीस नंबर पे बढ़िए भाई, सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन। तो यहाँ पर जो है कि मैं फार्मूला रख दिया हूँ। ये त्रिभुज के तीनों बिंदु, तीनों जो बिंदु दिए गए हैं और ये संरेख तभी होते हैं जब इनका क्षेत्रफल हम निकालते हैं और जीरो आता है तो संरेख कहलाता है। आप पहले से संरेख दिया हुआ है तो इसका मतलब क्षेत्रफल जीरो होगा, और कह रहा है कि के का मान बताइएगा, किसका मान, के का। तो मेरे प्रिय छात्रों मैं इसमें जो है कि सैंतालीस नंबर का सोल्यूशन मैं कर दे रहा हूँ, और जो है अड़तालीस नंबर को आप करके बताइएगा कि आपका आंसर कितना आ रहा है, ठीक ना। लेकिन मैं पहले सैंतालीस नंबर कर देता हूँ, इसके बाद आपको बता दूंगा कैसे आप लोग हल करेंगे, ठीक है। चलिए तो सैंतालीस नंबर का बिंदु दिया है भाई, वन दिया है और इसके बाद फोर दिया है पहला, दूसरा दिया है तीन और माइनस दो दिया है, चौथा दिया है के और कितना? वन। ये ना दे रखा है, तीनों बिंदु संरेख तभी होते हैं जब इनका क्षेत्रफल कितना हो? शून्य। तो चलिए मैं सोल्यूशन करके दिखा देता हूँ आपका कौन सा आंसर सही है। तो ध्यान दीजिएगा, बराबर जीरो के ये तो ये तो आपका प्रतिबंध हुआ ना, तीनों बिंदु तीनों बिंदु संरेख तभी होते हैं जब क्षेत्रफल कितना हो, जीरो हो। तो ये दो है तो दो से इस जीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो होगा, छोड़ दीजिए इसका दो। अब यहाँ पर रख दीजिए आप लोग यक्स वन, तो यक्स वन वन हो जाएगा कोष्टक में, वाई टू कितना है minus two, minus Y three कितना है वन, प्लस एक्स टू कितना है तीन कोष्टक में, वाई थ्री कितना है वन माइनस वाई वन कितना है फोर, प्लस एक्स थ्री का वैल्यू के हो जाएगा, वाई वन कितना है आपका चार है, माइनस वाई टू कितना है माइनस टू है वाई टू, पहले से माइनस मौजूद है, माइनस माइनस प्लस बराबर कितना हो जाएगा जीरो। आप बाटा में है दो होगा ना, दो से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो में तिरिक तक जीरो हो जाएगा, छोड़ दीजिए उसको, कोई दिक्कत नहीं। दो गो एक गो माइनस तीन गो माइनस तीन में से एक माइनस तीन, यानी कि माइनस तीन से एक में गुणा माइनस तीन प्लस यहाँ पर आइए चार में से एक घटा माइनस तीन, अब माइनस तीन से तीन में गुणा करेंगे तो माइनस तीन तो लिखे नौ प्लस यहाँ पर आइए चार दो छः, छः से के में क्या हो जाएगा छः के बराबर जीरो। अब देखिए नौ और तीन कितना हो जाएगा बारह, माइनस बारह होगा, उधर भेजेंगे तो प्लस बारह, यानी के बराबर हो जाएगा बारह, छः दूनी के बारह, के बराबर कितना हो जाएगा ये आपका आंसर हुआ। ये क्या हुआ आपका आंसर फाइंड हुआ। उम्मीद हुई फ्रेंड्स कि ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है। और सैंतालीस नंबर का हम लोग आंसर की बात करें तो आंसर नंबर दो, आंसर जो है कि आपका डी करेक्ट है। आंसर कौन सा करेक्ट है आपका, डी आंसर करेक्ट है। इतना तो आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग लेकर चलते हैं आपको जो है, और हाँ देखिएगा आंसर सही है गलत है कैसे करेंगे। ये आपका कितना हो रहा था, कितना हो रहा था नौ तीन माइनस बारह हो रहा था, आप प्लस दो आया है आंसर, दो छके बारह, बारह में से बारह घटा जीरो आ जाएगा ना, यानी कि आंसर आपका करेक्ट है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही है, ठीक है। और हाँ इसमें क्या दे रहा है अड़तालीस नंबर में मैं लिख दे रहा हूँ, आप लोग कैसे हल करेंगे फटाक से हल कर लेंगे। दे रखा है क्षेत्रफल निकाल लिए, यानी त्रिभुज का क्षेत्रफल अड़तालीस नंबर में दे रहा है, तो बस कुछ नहीं करना है, आप सभी इसको हटाइए, यहाँ से जीरो हटाइए क्योंकि संरेख दिया रहेगा तो जीरो के बराबर लेंगे। अब ये क्षेत्रफल का फार्मूला हो गया, आ, इसी क्षेत्रफल में बस आपको क्या कर देना है, रख देना है, रख करके हल कर देंगे, आज जितना आएगा आंसर वही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए जितना मान आएगा मैंने वही आपका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं भाई अड़तालीस नंबर का। देखिए अड़तालीस नंबर बस आप लोग तुरंत हल कर लेंगे, हल करके कमेंट द्वारा बताइएगा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। चलिए मैं रख देता हूँ, दे रखा है अड़तालीस नंबर में कि आपका एगो बिंदु दिया है ए कामा दिया है C plus A, C plus A, ठीक है।
दूसरा बिंदु दिया है ए कामा सी, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा बिंदु दिया है माइनस ए दिया है और आपका दिया है सी माइनस ए। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ये तो वैल्यू दे रखा है, सही है। आप लोग जो है क्वेश्चन सब थोड़ा स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मिला लेंगे कहीं गलत ना हो। अब देखिएगा ये जो आपका फार्मूला है त्रिभुज के क्षेत्रफल का, ये आपका एक्स वन का वैल्यू ये हो गया, ये आपका वाई वन का वैल्यू हो गया, ये एक्स टू हो गया, ये वाई टू हो गया, और ये एक्स थ्री हो गया, और ये क्या हो गया, वाई थ्री हो गया। बस इसमें रख करके हल कर देंगे। आ, हल करने के बाद जितना आपका आएगा वही आपका हो जाएगा क्या, आंसर। ठीक है, तो मैं आंसर भी आपको बता देता हूँ कौन सा आंसर करेक्ट है। आपका आंसर है ए स्क्वायर। आपका आंसर आना चाहिए कितना, ए स्क्वायर। कितना आना चाहिए, ए स्क्वायर, जो कि आपका डी करेक्ट होना चाहिए। कौन सा करेक्ट होना चाहिए मेरे प्रिय छात्रों, डी आपका करेक्ट होना चाहिए। अड़तालीस नंबर का डी आपका करेक्ट होना चाहिए, ए का स्क्वायर आपका आना चाहिए। कंफर्म है? तो ये आपका इतना आता है तो आपका प्रोसेस सही है, अन्यथा आपका प्रोसेस क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, आ, कोई भी आपका क्षेत्रफल होता है तो कभी क्षेत्रफल जो है माइनस में आता नहीं है। यदि क्षेत्रफल माइनस में आता है तो माइनस वाला छोड़ दीजिएगा, सिर्फ किसमें ले लीजिएगा, प्लस में। ठीक है, कंफर्म हो? तो उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों, जो भी मैं इस वीडियो में क्वेश्चन का सोल्यूशन कराया हूँ आपको अच्छी तरह से स्टेप बाय स्टेप समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं इसके बाद जो है उनचास, ये अड़तालीस रहा ना, अब हम आपको लेकर चलते हैं उनचास नंबर की तरफ। उनचास नंबर की तरफ चलिएगा। उनचास नंबर का क्वेश्चन क्या है, चलिए देखिएगा, दे रखा है। तो देखिएगा उनचास नंबर बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। कह रहा है कि एक संख्या में उसका एक बटा में चार भाग जोड़ने पर संख्या प्राप्त होती है, वह संख्या बहुत सिंपल संख्या है। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि एगो कोई संख्या है, एगो कोई संख्या है जिसका एक बटा में चार, तो मान लेते हैं संख्या वह यक्स है, आ इस संख्या का एक बटा में चार यानी यक्स बटा में कितना हो जाएगा, चार बराबर कितना है पचहत्तर, चार एकम चार, चार एक पाँच, यानी पाँच यक्स बटा में कितना चार बराबर कितना हो जाएगा पचहत्तर हुआ कि नहीं। अब जो है मल्टीप्लाई कर दीजिए, नहीं तो कटा दीजिए, यह हो जाएगा पाँच एकम पाँच हो जाएगा, आ पाँच पच्चे पच्चीस, और यह हो जाएगा आपका पंद्रह चौके साठ, यानी कि वह संख्या कितनी है साठ होगी, यानी कि वह संख्या साठ है जिसका एक बटा में चार जो है साठ में जोड़ने पर आपका आ रहा है कितना पचहत्तर। ऑप्शन से भी आप लोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। साठ था ना, बी आपका ऑप्शन दिया है, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। ऑप्शन से देख लीजिए कैसे करना है, पचास हो जाएगा। इसके बाद सी ऑप्शन दिया है तीस, डी ऑप्शन दिया है कितना, बीस। तो कह रहा है कि इसमें से ये कौन संख्या है जिसका एक बटा में चार उसमें जोड़ देने पर आपका जो है पचहत्तर हो जाता है। इसमें एक बटा में चार ना, तो चार से साठ को डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा पंद्रह चौको साठ, पंद्रह होगा। और क्या पंद्रह में करेगी इस संख्या का एक चौथाई ना, यानी एक बटा में चार भाग जोड़ने पर उस संख्या का, तो चार से पहले भाग दीजिए पंद्रह हुआ, आ इसी में साठ में पंद्रह जोड़िए तो कितना पचहत्तर हो रहा है, पचहत्तर हो गया। ऑप्शन नंबर ए। इसमें चार से भाग दीजिए, चार से यदि भाग देंगे तो यह हो जाएगा कितना, चार एकम चार हो जाएगा और चार दूनी का, यानी कि पॉइंट में होगा, नहीं कटेगा, तो ये कैंसिल होगा, पॉइंट में कभी आएगा नहीं। ये आपका ये आ, ये आपका चार है, चार से भाग देंगे तो चार एकम चार हो जाएगा, नहीं चार सत्ते अट्ठाईस, चार आठ है बत्तीस, ये भी नहीं कटेगा, पूरा पॉइंट में आएगा। चार पच्चीस बीस पाँच, क्या बीस में पाँच जोड़ने पर आपका आ जाएगा पचहत्तर, कैंसिल, यानी कि ये ऑप्शन आपका इनकरेक्ट, अब बाकी ये आपका सही। आ ये नहीं है तो आप इससे फटाक से कर लीजिएगा, इससे तो ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं होगा। जब तक इसमें गुणा भाग करेंगे आप तब तक आप इससे सलूशन फटाक से कर सकते हैं, ठीक ना। तो आप इसी से कीजिएगा, थोड़ा वो ईजी है, ठीक ना, ज़्यादा गुणा भाग नहीं। इसमें तो इसमें फिर भाग देना पड़ेगा, फिर जोड़ना पड़ेगा, फिर भाग देना, फिर तो जब तक इसको करेंगे ना तब तक उसी से कर लेंगे। तो ऑप्शन से मत कीजिएगा, सिर्फ ऐसे ही आप फटाक से करेंगे, ठीक ना। और ऑप्शन आपको ईजी है तो पहले ऑप्शन में चार से भाग दीजिएगा और उसी ऑप्शन में जितना आएगा भाग देने का जितना आएगा उसी में जोड़िएगा। देखिए पचहत्तर आ रहा है, जो आपका मिलेगा वही आपका करेक्ट होगा। तो ये आपका उनचास रहा। चलते हैं अंतिम प्रश्न की तरफ। इस वीडियो का ये अंतिम क्वेश्चन है। और हाँ, वास्तव में अभी तक का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो जाते जाते एक लाइक वीडियो को जरूर करके जाइएगा, साथ में जो है कि बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी हम लोग आपके लिए ऐसी वीडियो अपलोड करें तो समय से नोटिफिकेशन पहुंचता रहे, ठीक है ना मेरे प्रिय छात्रों। चलिए इसका सोल्यूशन आप फटाक से कर सकते हैं। साइन दिया है 180, इसके बाद दिया है माइनस थीटा दे रखा है और प्लस दे रखा है, साइन दे रखा है 180 दे रखा है और प्लस थीटा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, आप लोग तुरंत फटाक से हल कर सकते हैं मेरे प्रिय छात्रों। देखिए हल करा दे रहा हूँ, साइन हो जाएगा। देखिए इसको हल करने से पहले ना आपको टर्निंग आना चाहिए, टर्निंग और नो टर्निंग चतुर्थांश आपको तो पहले पता होना चाहिए। जब हम त्रिकोणमिति आपको पढ़ाए थे तो उसमें बेसिक लेवल से आपको हमेशा कभी भी जो है कि त्रिकोणमिति में पढ़ाता हूँ किसी भी क्लास का, तो पहले बेसिक लेवल से बिल्कुल बता देता हूँ ताकि आपको आगे चलें तो हम आपको जो है कि दिक्कत ना हो कोई भी प्रश्न का सोल्यूशन करने में। तो पहले इसका देखिए, इसकी नो टर्निंग और टर्निंग जानने के लिए सबसे पहले आपको चतुर्थांश को पढ़ना पड़ेगा, तभी आपको समझ में आएगा। और आप पढ़े होंगे तो आपको तो ये पता ही होगा। तो नब्बे में थीटा जुड़ा है तो आपका नब्बे में थीटा जुड़ा है तो दूसरे में जाएगा, दूसरे में साइन कोसेक प्लस होता है, लेकिन ये है कास, तो कास है तो माइनस हो जाएगा। और नब्बे में टर्निंग होती है तो कास की टर्निंग क्या हो जाएगी, साइन थीटा प्लस। इसमें आइए एक सौ अस्सी में से थीटा घटा है तो आपका दूसरे में जाएगा, दूसरे में साइन प्लस होता है, ठीक है, लेकिन एक सौ अस्सी में टर्निंग नहीं होती है, कोई दिक्कत नहीं है। यह हो जाएगा साइन हो जाएगा कितना, थीटा।
आ यह यहाँ पर देखिए 180 में थीटा जोड़ा है तो तीसरे में जाएगा, तीसरे में साइन माइनस होता है तो माइनस लगा दिए। 180 में टर्निंग नहीं होती है साइन का साइन हो जाएगा थीटा। इससे ये कट गया, इससे ये कट गया, बराबर कितना जीरो, ये रहा आंसर, ठीक है। सभी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई ना, यानी कि ये जो है आपका इकतालीस से लेकर के जो है पचास तक के प्रश्नों का सलूशन रहा। उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों कि आपको जो भी मैं प्रश्नों का सलूशन आपके जो ये पेपर है इसका जो सलूशन कराता हूँ आपको अच्छी तरह से समझ में स्टेप बाय स्टेप आता होगा। और हाँ, यदि स्टेप बाय स्टेप समझ में नहीं आता है तो हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताइएगा, ताकि मेरा प्रयास और रहे कि जो भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ आपको उसमें और अच्छी तरह समझाऊँ, ताकि आपका जो है कि सभी कन्फ्यूजन दूर हो जाए। तो दोस्तों अभी तक का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को जाते जाते एक लाइक ज़रूर जो है कि करके जाइएगा, और हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है कि हमारे साथ जो है कि जुड़ जाइएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा, ताकि इस टाइप की कभी भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो समय से नोटिफिकेशन आपको पहुंचते रहिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।